हेलो, गुड इवनिंग, नमस्कार, कैसे हो आप सभी? मैं करण चौधरी आप सभी का हार्दिक स्वागत करता हूँ, अभिनंदन करता हूँ। आप सभी कैसे हैं? अच्छे हैं, बिंदास हैं? आपकी तैयारी कैसी चल रही है? बहुत उम्मीद है आपकी तैयारी बहुत ही बिंदास और बहुत ही बढ़िया चल रही होगी, आप एकदम मस्त अपनी पढ़ाई कर रहे होंगे। Good evening to all of you. आप सभी कैसे? वंस अगेन आप सभी का मेरी क्लास में हार्दिक स्वागत है और आप सभी का अभिनंदन है। Welcome to all of you in today's class. तो आज हम बात करेंगे संविधान की प्रस्तावना के बारे में। आज हम डिस्कस करेंगे संविधान की प्रस्तावना। बीच में एक टॉपिक है संविधान के विशेषताएं, ये टॉपिक अभी हमने बीच में रह गया हमसे। इस क्लास को हम अगली बार डिस्कस कर लेंगे संविधान की विशेषताओं के बारे में। थोड़ा कमेंट बड़े कर दीजिए विद्यार्थियों, कमेंट में देख पाऊँ। स्वागत है आप सभी का आज की क्लास में। Welcome to all of you once again. बहुत बढ़िया, बहुत बढ़िया। चलिए welcome, आइए शुरू करते हैं। शुरू करते हैं तो आज हम पढ़ेंगे प्रस्तावना। पेन क्या है सर? प्रस्तावना, प्रस्तावना के बारे में अध्ययन करेंगे। प्रस्तावना में क्या क्या चीजें आपको सुनाई पड़ती हैं, प्रस्तावना में आपने क्या क्या पढ़ा है, प्रस्तावना क्या क्या कहती है, प्रस्तावना को कब स्वीकार किया गया था, इन सारी बातों को आज पढ़ेंगे। सभी विद्यार्थी क्लास को लाइक कर दिया करें और क्लास को अधिक विद्यार्थियों तक शेयर किया करें। इसमें हमें उम्मीद मिलती है और आपको पढ़ाने के लिए क्षमता और अच्छी से पैदा होती है। प्रस्तावना की मैं बात करूं तो प्रस्तावना को सबसे पहले आप लोग कहते क्या हैं? प्रस्तावना के बारे में सबसे बेसिक सी बात है, किसी भी चीज की प्रस्तावना के बारे में आप बात करें, किसी किताब को आप पढ़ेंगे तो उसमें प्रस्तावना होती है। प्रस्तावना क्या होती है कि उसका इंट्रोडक्शन होता है, उसका एक परिचय होता है कि आप उसका क्या परिचय दे रहे हो, क्या उसका इंट्रोडक्शन दे रहे हो, क्या उसके बारे में बता रहे हो, वो क्या है, तो उसको आप प्रस्तावना के नाम से जानते हो। किसी भी किताब को आप पढ़ोगे, कोई भी किताब हो आपके सामने, आप उसका अध्ययन करोगे तो बड़ी ऑब्वियस सी बात है कि आपको वो नजर आता है कि उसकी प्रस्तावना आपको सबसे पहले नजर आती है कि इस किताब की प्रस्तावना क्या है, उसका एक परिचय पत्र होता है। इसीलिए हमारी प्रस्तावना के बारे में बहुत लोगों ने बहुत कुछ कहा। संविधान को, प्रस्तावना को आप कह सकते हैं कि संविधान का एक परिचय, बिल्कुल सही बात है, आप बिल्कुल कह सकते हैं संविधान का एक परिचय है। An introduction to the constitution, यानी आप ये कह सकते हैं कि प्रस्तावना इंट्रोडक्शन है हमारे संविधान के लिए। संविधान के बारे में आपको बताती है कि हमारे संविधान में क्या लिखा है। बहुत से लोगों ने कहा कि संविधान का जो एक्चुअल रूप है, संविधान का जो एक्चुअल रूप है वो आपको प्रस्तावना से देखने को मिलता है। तो संविधान के बारे में बहुत से लोगों ने बहुत कुछ बातें प्रस्तावना को लेकर कही। कुछ लोगों ने कहा कि प्रस्तावना संविधान की राजनीतिक जन्मपत्री है। के एन मुंशी, के एम मुंशी जो है राजनीतिक जन्मपत्री, देखो ये भी एक बहुत अच्छा स्टेटमेंट एग्जाम में पूछा जाता है, राजनीतिक जन्मपत्री। अभी क्यों कहा? क्योंकि प्रस्तावना क्या है कि आपको सारी की सारी राजनीति के बारे में बताती है कि भारत में क्या होगा, कैसे होगा। तो एक प्रकार से राजनीतिक जन्मपत्री एक प्रकार से इसे कह देते हैं, पॉलिटिकल एक प्रकार से जो है हॉरोस्कोप इसको कह सकते हैं। ये कहा था के एम मुंशी ने। के एम मुंशी का पूरा नाम है कन्हैया लाल मणिकलाल मुंशी, एग्जाम में पूछा जाता है। इन्होंने कहा कि प्रस्तावना तो भारत के संविधान की जन्मपत्री है, सब कुछ आपको प्रस्तावना बता देती है, सब कुछ। पर प्रश्न एक बनता है आपके एग्जाम में कि प्रस्तावना को संविधान की आत्मा भी किसी ने कहा है, प्रस्तावना संविधान की आत्मा, किसी ने कहा कि प्रस्तावना तो संविधान की आत्मा है, ये भी स्टेटमेंट आपके एग्जाम में पूछा जाता है। तो संविधान को प्रस्तावना की आत्मा बताया ठाकुरदास भार्गव ने, ठाकुरदास भार्गव, ये प्रश्न भी आपके एग्जाम में पूछा जाता है। इन्होंने कहा कि प्रस्तावना तो संविधान की आत्मा है, तो ये के एम मुंशी हो गए। इस सेठ के प्रस्तावना तो हमारे संविधान की जन्मपत्री है। ठाकुरदास भार्गव ने बोला कि प्रस्तावना संविधान की आत्मा है। एन ए पालकीवाला साहब कहते हैं कि संविधान का परिचय पत्र है। ये प्रश्न बहुत अच्छा एग्जाम में पूछा जाता है, आ, संविधान का परिचय पत्र, क्योंकि आपको परिचय मिलता है, तो संविधान का जो परिचय पत्र किसने कहा, ये भी अपने आप में एक प्रश्न आता है प्रस्तावना को लेकर। तो ये एन ए पालकीवाला एक बहुत अच्छे वो रहे, एन ए पालकीवाला, तो ये नाम डाल सकते हो आप, एन ए पालकीवाला, पालकीवाला। इन्होंने कहा कि प्रस्तावना संविधान की जो है, संविधान का परिचय पत्र है, यानी इंट्रोडक्शन एक प्रकार से आप कह सकते हैं। इन लोगों ने इसको जवाब दिया। तो ऐसी बहुत सारी बातें हमारी प्रस्तावना के बारे में कही गई। तो इसके आधार पर आप समझ सकते हैं कि प्रस्तावना क्या है। प्रस्तावना संविधान का एक बहुत इंपॉर्टेंट पार्ट है, एन ए पालकीवाला वही लिखा है मैंने, ठीक है। बहुत इंपॉर्टेंट पार्ट है, बहुत इंपॉर्टेंट पार्ट है, यानी बहुत ही विशेष पार्ट जो है हमारी प्रस्तावना हमारे संविधान का है। आज मेरी तबीयत थोड़ी सही नहीं थी तो आज बड़ा अजीब सा मैं महसूस कर रहा था, इसलिए थोड़ा सा मैंने लेट क्लास स्टार्ट करी आपकी। चलिए पर कोई नहीं, लेट आई स्टार्ट हो गई, ठीक है। ये टेलीग्राम लिंक आपको पिन किया गया, इस पर क्लिक करके देखो ये काम कर रहा है। आपको सही से पिन करना था सर ये टेलीग्राम लिंक, इस पर क्लिक करके देखो तो खुल जाएगा टेलीग्राम चैनल, ठीक है। चलिए, तो ये है प्रस्तावना के बारे में कुछ शब्द जो लोगों ने कहे कि प्रस्तावना क्या है, प्रस्तावना कैसी है, प्रस्तावना में क्या क्या चीजें हैं, ये आपको चीजें समझाई गई, बताया गया प्रस्तावना के बारे में। प्रश्न पूछ लेता है कि प्रस्तावना को राजनीतिक जन्मपत्री किसने कहा है, संविधान को प्रस्तावना की आत्मा, प्रस्तावना को संविधान की आत्मा किसने कहा है, संविधान का परिचय पत्र प्रस्तावना को किसने कहा है। इस प्रकार के जनरल प्रश्न आपके एग्जाम में पूछ लिए जाते हैं जो बहुत ही बेसिक होते हैं। अब यहां से हम आगे बढ़ेंगे। देखो प्रस्तावना से एक बेसिक प्रश्न समझ में आ गया, प्रस्तावना क्या है। अब प्रस्तावना से एक बेसिक प्रश्न बनता है, सबसे इंपॉर्टेंट प्रश्न, preamble जिसे आप कहते हैं। एक तो आप नाम देते हैं इसको preamble, इसको दूसरा नाम आप लोग देते हैं उद्देशिका। उद्देशिका ये भी इसी का नाम है, प्रस्तावना भी इसी का नाम है, उद्देशिका भी इसी का नाम है। कि प्रस्तावना दुनिया में सबसे पहले प्रस्तावना का विचार कहां देखने को मिला, यानी अगर आपसे कोई पूछ ले कि दुनिया में सबसे पहले प्रस्तावना किस कंट्री की आई, या प्रस्तावना का विचार आपको कहां देखने को मिला? भाई प्रस्तावना कैसे बनी, प्रस्तावना की आवश्यकता क्या है? क्या कोई संविधान बिना प्रस्तावना के नहीं हो सकता? भाई क्या आवश्यकता पड़ रही है प्रस्तावना देने की, क्या आवश्यकता पड़ गई आपको परिचय देने की कि आपके संविधान में ये ये चीजें हैं, ठीक है। तो अब परिचय देने की आवश्यकता पड़ी क्योंकि सबसे पहले प्रस्तावना के बारे में जो विचार निकल कर आया था, अगर आपसे कभी पूछ ले कि दुनिया में सबसे पहले प्रस्तावना का विचार कहाँ आया, तो यहाँ पे दो तीन डायमेंशन बनती है। एक तो होता है प्रस्तावना की थॉट, थॉट को आप लोग नाम देते हो विचार। प्रस्तावना का विचार कहाँ आया, तो यहां सबसे अच्छा एग्जाम्पल होता है अमेरिका। अमेरिका का जो संविधान है इसमें दुनिया में सबसे पहले प्रस्तावना का विचार आपको देखने को मिलता है। इसने सबसे पहले प्रस्तावना की बात करी। इसके बाद आप देखोगे कि प्रस्तावना की भाषा कहां से आई, क्योंकि हमारे प्रस्तावना की भाषा आप देखेंगे, प्रणाम भाई प्रणाम भानु यादव जी प्रणाम, नमस्कार भानु यादव जी, बहुत बहुत नमस्कार। सुने माता की प्रस्तावना जो है हमारी, इस प्रस्तावना का आधार क्या है, इसका बेस क्या है? यानी ये तो हमने विचार ले लिया कि हमें भी अपने देश के संविधान में प्रस्तावना डालनी है। अब हमारे संविधान की प्रस्तावना का आधार क्या रहा कि हमें अपनी प्रस्तावना के अंदर ये चीजें डालनी है, तो इसे कहते हैं प्रस्तावना का बेस। तो तीन प्रकार से प्रश्न पूछा जाता है। पहला कि प्रस्तावना का विचार कहां से लिया, दूसरा प्रस्तावना का आधार कहां से लिया। आधार, आधार को आप बोलते हो जनरली आप भाषा में बोलते हो बेस। प्रस्तावना का हमारी का आधार क्या है, प्रस्तावना का हमारी का बेस क्या है। तो यहां पर एक बड़ा सिंपल सा आप आंसर देते हो, ऑब्जेक्टिव रेजोल्यूशन, यानी किसे कहते हो आप उद्देश्य प्रस्ताव। ये वही उद्देश्य प्रस्ताव है, ऑब्जेक्टिव रेजोल्यूशन है, जिसको ऑब्जेक्टिव रेजोल्यूशन इसको मोतीलाल नेहरू जी के द्वारा पेश किया गया था तेरह दिसंबर उन्नीस सौ छियालीस को। ऑब्जेक्टिव रेजोल्यूशन उद्देश्य प्रस्ताव। अगला प्रश्न आता है कि प्रस्तावना की भाषा कहां से ली गई है, यानी मैं बात करूं भाषा की, यानी मैं बात करूं लैंग्वेज की। जैसे आप पढ़ते हो कि we the people of India, तो we the people of India जो है ये हमने कहां से लिया है, तो ऑस्ट्रेलिया से हमने संविधान की भाषा ली है। अब इसमें बहुत से लोग कंफ्यूज हो सकते हैं क्योंकि हमने आयरलैंड को देखा तो आयरलैंड में we the people of Ireland है, we the people of America भी है, तो we the people of Australia, तो हमने ऑस्ट्रेलिया से क्यों लिया? इसमें दो तीन चीजें हैं एक्चुअली मैं आपको बताना चाहता हूं। हमारे प्रस्तावना की भाषा रिजेंबल करती है अमेरिका की प्रस्तावना की भाषा के साथ भी, लेकिन हमने ऑस्ट्रेलिया से कुछ चीजें उठाई, रिपब्लिक उठाया, या प्रस्तावना की भाषा के अंदर जो बहुत सारे शब्द हैं ये हमने ऑस्ट्रेलिया से उठा रखे हैं। इसीलिए हम कहते हैं कि भारत के संविधान की प्रस्तावना हमने ऑस्ट्रेलिया के संविधान से ले रखी है। बात समझ में आ गई? बहुत ही बढ़िया प्रश्न था, बहुत ही प्यारा प्रश्न था, ये आपके एग्जाम में बार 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 पूछा जाता है। बहुत ही प्यारा प्रश्न है जो आपके एग्जाम में एकदम पूछा जाता है। तो एकदम बेस है प्रस्तावना हमारे संविधान की, क्या होगी, एकदम बेस होगी कि प्रस्तावना का आधार क्या है। आधार का मतलब होता है कि बेस, जैसे हम पढ़ते हैं we the people of India having solemnly, हम भारत के लोग भारत को एक ये बनाएंगे वो बनाएंगे, तो क्या ये आधारात्मक तत्व है। इनको हमने कहां से लिया है, इनको हमने जो लिया है उद्देश्य प्रस्ताव से लिया।
और मैं अगर मैं बात करूं तो विचार की तो हमने अमेरिका से लिया है, मैं बात करूं भाषा की तो इसको हमने ऑस्ट्रेलिया से लिया है। ये बात आपकी समझ में आ गई, एकदम पॉइंट इज क्लियर, ठीक है। बहुत ही बढ़िया, बहुत ही बढ़िया, बहुत ही बढ़िया, बहुत ही बढ़िया, बहुत ही बेहतरीन, बहुत ही बढ़िया। अमेरिका की प्रस्तावना का विचार कहीं से नहीं लिया, अमेरिका ने प्रस्तावना का विचार जो खुद लिया। अमेरिका विश्व का पहला लिखित लोकतंत्र है, संविधान है जिसका, तो उसने प्रस्तावना का विचार खुद ही लिया, ठीक है। चलिए अब हम बात करते हैं कि प्रस्तावना हमारे संविधान में क्या क्या चीजें देती है या प्रस्तावना हमारे संविधान में कैसे आई। सबसे पहले मैं बात करता हूं कि भाई हमारे संविधान की प्रस्तावना को 26 जनवरी 1950 को स्वीकार किया गया। तो इसमें बहुत सारे तथ्य हैं जो आपको पढ़ने पड़ेंगे, जो आपको जानने पड़ेंगे कि संविधान की प्रस्तावना को स्वीकार कब किया गया था। तो एक प्रश्न आता है बहुत अच्छा आजकल एग्जाम में कि प्रस्तावना की मेकिंग आज हम पढ़ते हैं, प्रस्तावना का बनना, फिर हम पढ़ेंगे प्रस्तावना क्या है। ये आज तक आप लोगों ने शायद मुश्किल ही पढ़ा होगा कि हमारे संविधान की प्रस्तावना कैसे कैसे बनी थी। हमारे संविधान की प्रस्तावना के बारे में बात तो पहले से हो रही थी। उद्देश्य प्रस्ताव जो हमने पेश किया था 22 जनवरी उन्नीस सौ सैंतालीस को जब स्वीकार किया था, तो उद्देश्य प्रस्ताव ही प्रस्तावना के रूप में आपको देखने को मिला, ठीक है, बहुत बढ़िया। तो हमारे संविधान की प्रस्तावना जो बनकर तैयार हुई, सबसे पहले 17 अक्टूबर उन्नीस सौ उनचास को हमारे संविधान की प्रस्तावना जो है इसको संविधान सभा ने स्वीकार किया था। यानी मैं आपसे अगर बात करूं कि जब हमारे संविधान सभा की वाचन चल रहे थे तो सेकंड वाचन हो रहा था, आप लोगों ने पढ़ा होगा, मैंने आपको पढ़ा है, द्वितीय वाचन जो था वो 17 अक्टूबर उन्नीस सौ उनचास को।
पहले प्रस्तावना किस आदमी ने बनाया इसमें?
प्रस्तावना किसी आदमी ने नहीं बनाई भाई, प्रस्तावना सबसे पहले अमेरिका में बनी। प्रस्तावना कोई अचार है जो कोई आदमी बनाएगा कि प्रस्तावना कोई चीनी है जो कोई आदमी बनाएगा? प्रस्तावना अमेरिका की संविधान सभा ने बनाई थी, भारत में प्रस्तावना किसी आदमी ने नहीं बनाई। बात समझ में आ रही है आपके पॉइंट? तो संविधान सभा ने प्रस्तावना को स्वीकार किया, हमारी संविधान सभा ने इस तारीख को प्रस्तावना को स्वीकार किया था। और ये कौन सी तारीख थी? तो आप कह सकते हैं कि हमारे संविधान की जो सेकंड रीडिंग चल रही थी, सेकंड रीडिंग का ये हमारे संविधान का लास्ट डे था, अंतिम डे था। इस दिन हम क्या कर रहे थे, हम प्रस्तावना के अध्ययन को करने लग रहे थे और हमने प्रस्तावना को स्वीकार कर लिया कि हमारे संविधान की प्रस्तावना यही बनेगी। अब एक बहुत अच्छा प्रश्न आपके एग्जाम में पूछा जाता है कि सर एक बात बताओ, जब 17 अक्टूबर उन्नीस सौ उनचास को प्रस्तावना बनकर तैयार हो गई और इसके बाद हमने संविधान को स्वीकार किया 26 नवंबर उन्नीस सौ उनचास को और हमने कुछ संविधान को लागू भी किया था, तो इस तारीख को हमने प्रस्तावना को लागू क्यों नहीं किया? क्योंकि भाई एक बात, कौन से बात समझिए कि अनुच्छेद 5 अनुच्छेद 6 अगर लागू हो सकते हैं 26 नवंबर उन्नीस सौ उनचास को, तो प्रस्तावना क्यों लागू नहीं हो सकती? प्रस्तावना में ऐसा क्या था कि प्रस्तावना हमने उस दिन लागू नहीं करी, इसमें क्या ऐसा था? तो इसके लेकर संविधान सभा में बहस चली और संविधान सभा में जब बहस हुई तो संविधान सभा के एक व्यक्ति थे जिनका नाम था के संस्थानम।
के संस्थानम व्यक्ति का नाम हुआ करता था और इन्होंने ये इस पर बहस करी कि आप एक काम कीजिए, आप जो है संविधान सभा को जो है प्रस्तावना को आज ही के दिन यानी 26 नवंबर उन्नीस सौ उनचास को आप प्रस्तावना को लागू कीजिए। लेकिन इस बात को स्वीकार नहीं किया गया। इस बात के विरोध में अलादी कृष्णा स्वामी अय्यर साहब ने अपना विचार रखा और अलादी कृष्णा स्वामी अय्यर साहब ने अपना विचार रखा। उन्होंने कहा कि भारत जो है 26 जनवरी 1950 को भारत क्या बनेगा, एक भारत गणतंत्र बनेगा। क्या बनेगा? गणतंत्र बनेगा और हम अपना गणतंत्र 26 जनवरी 1950 को बनाएंगे। तो अलादी कृष्णा स्वामी अय्यर ने कहा कि हमें प्रस्तावना, अब नाम लिख लेंगे इनका, अलादी कृष्णा स्वामी अय्यर, इन्होंने कहा कि हमें प्रस्तावना इसी दिन स्वीकार करनी चाहिए। कृष्णा स्वामी अय्यर, इनके कहने पर क्या हुआ कि हमारी प्रस्तावना को 26 जनवरी 1950 को स्वीकार किया गया, क्योंकि भारत गणतंत्र के रूप में इसी दिन घोषित हुआ था। इससे पहले भारत गणतंत्र नहीं था, इससे पहले भारत गणतंत्र नहीं था, इसीलिए हमारी प्रस्तावना को इसी दिन स्वीकार किया गया और हमने अपनी प्रस्तावना 26 जनवरी 1950 के दिन ही स्वीकार करी और उसी दिन से हमारी प्रस्तावना हमारे संविधान में लागू है, यानी अनुच्छेद 5 के बाद हमारी प्रस्तावना लागू हुई है। तो अपने आप में एक बड़ा अच्छा पॉइंट है। सही विद्यार्थी क्लास को लाइक करके चलेंगे, अपने आप में एक बड़ा अच्छा पॉइंट है। समझ में बात आ रही है? एक नई जानकारी आपको देखने को मिल रही है। अगर जानकारी अच्छी लगी है तो चैट बॉक्स को लाल कर दीजिए, एकदम लाल होना चाहिए चैट बॉक्स। अब लाल कैसे होगा? लिपस्टिक तो फेंकना मत, लाल करने के लिए आपके पास क्या है उसका प्रयोग किया जाए। तो ये एक अच्छा सा फैक्ट आपके लिए हो जाता है जो आपकी नॉलेज को एक क्रॉनिकल मेथड में हम समझा रहे हैं कि प्रस्तावना ये कॉन्सेप्ट है, फैक्ट के साथ साथ एक कॉन्सेप्ट है जो आपको समझना बहुत जरूरी होता है प्यारे विद्यार्थियों, ठीक है, प्यारे मित्रों। लेकिन आज तक कभी आपने किसी की चर्चा के माध्यम से इसको पढ़ा नहीं है, वो आप देखो आपने क्या किया है। दोस्तों और लौंडों को जोड़ो, ठीक है, ग्रेट। समझ में बात आ रही है भाई? क्लियर? बहुत ही बढ़िया, चलिए बहुत ही बढ़िया। अब हम बात करते हैं प्रस्तावना के बारे में, गहराइयों से पढ़ते हैं कि भारत के संविधान की प्रस्तावना कहती क्या है, ठीक है। यानी अब हमारी प्रस्तावना को पढ़ते हैं कि हमारी प्रस्तावना क्या कहती है। हमारी प्रस्तावना है हम भारत के लोग, हम भारत के लोग, यानी कहती है कि we the people of India, हम भारत के लोग। इसका मतलब क्या है कि we the people of India, इसका मीनिंग मैं आपको समझाऊंगा। We the people of India का मतलब है हम भारत के लोग, यानी हमारे जो कंट्री के लोग हैं, हम भारत के लोग, भारत को, भारत को एक ऐसा कंट्री बनाएंगे। लोग कहते हैं कैसा कंट्री बनाएंगे, तो यहां आप समझ रही है भारत को triple S D R country बनाएंगे। इसका मतलब क्या है कि भारत को बनाएंगे sovereign, socialist, secular, democratic, रिपब्लिक। इसका मतलब क्या है कि कहता है कि हम प्रस्तावना कहती है हम भारत को एक संप्रभु समाजवादी, आप सब लिखते चलेंगे, पंथनिरपेक्ष, लोकतांत्रिक गणराज्य, लोकतांत्रिक गणराज्य बनाएंगे जिससे कि भारत के लोगों को, बाबा आगे लिखेंगे, जिससे कि भारत के लोगों को इससे क्या मिलेगा, इससे भारत के लोगों को क्या मिलेगा। देखो भारत को ऐसा कंट्री बनाएंगे जिससे कि भारत के लोगों को, आप लिख सकते हो तीन चीजें मेंशन होती है, तीन चीजें। पहली चीज क्या है, पहला चीज है न्याय, जिससे भारत के लोगों को क्या मिलेगा, न्याय। आप लोग न्याय को क्या बोलते हो, जस्टिस। एक तो न्याय मिलेगा, दूसरा क्या मिलेगा, और दूसरा मिलेगा स्वतंत्रता। स्वतंत्रता इसको क्या बोलते हो आप लोग, लिबर्टी। प्रस्तावना में लिबर्टी नाम के शब्द का प्रयोग किया, फ्रीडम नहीं। और तीसरा क्या मिलेगा, तो तीसरी मिलेगी समानता। समानता को आप लोग क्या नाम देते हो, इक्वालिटी। क्या नाम देते हो, इक्वालिटी। यानी न्याय, स्वतंत्रता और समानता, ये तीन चीजें आपको प्राप्त होंगी। इनको एक बार जरा पढ़ेंगे। न्याय में क्या बोलता है, बोला जी सामाजिक, आर्थिक और राजनीतिक न्याय। सामाजिक, आर्थिक और राजनीतिक न्याय, यानी आप कह सकते हैं सोशल, इकोनॉमिकल, पॉलिटिकल जस्टिस। अब स्वतंत्रता कितने प्रकार की, पांच प्रकार की। फॉर एग्जाम्पल इसमें क्या क्या आएगा, फॉर एग्जाम्पल आप देखेंगे तो आपने पढ़ा होगा विचार, अभिव्यक्ति। आप लिख सकते हैं विचार, अभिव्यक्ति, विश्वास, धर्म और उपासना। आप इसे कैसे पढ़ेंगे, liberty of thought, expression, belief, faith and worship. इसके बाद समानता की बात करेंगे तो समानता दो प्रकार की बात करी जाती है, एक है प्रतिष्ठा और दूसरा है अवसर। यानी इसे आप कैसे लिखेंगे, प्रतिष्ठा यानी कि एक प्रकार से आपकी स्टेटस, और दूसरा है आपकी अपॉर्चुनिटी। देखो मेरी बात को बड़े ध्यान से सुनेंगे, इसको आपको इसी क्रम में लिखना है, क्योंकि आजकल क्या हो रहा है, आजकल जो प्रश्न एग्जाम में पूछा जा रहा है वो अलग प्रकार से पूछा जा रहा है। वो पूछ रहा है कि प्रस्तावना में दिए गए शब्दों को क्रम से लगाएं, तो इनको वो क्या करता है, क्रम से लगवाता है। ट्रिपल एस डी आर, पहले सोवरेनिटी की बात करता है, सोवरेन, फिर समाजवादी, फिर पंथ निरपेक्ष, फिर लोकतांत्रिक, फिर गणराज्य। तो आपको एकदम यही क्रम से लिखना है, ट्रिपल एस डी आर। इसे एक प्रश्न बनता है कि भारत के संविधान में दिए गए प्रश्नों को क्रम से लगाएं, तो क्रम से कैसे लगाओगे, आप लगाओगे क्रम से। सचिन कुमार जी पूछ रहे हैं anybody UPSC student, everybody UPSC student, Sachin everybody is here UPSC student. तो आप क्रम से लगाओगे ट्रिपल एस डी आर। आजकल यूपीएससी जैसे प्रश्न पूछा जाता है कि प्रस्तावना में कितने प्रकार का न्याय दिया गया है, या टीजीटी पीजीटी पूछती है या फिर PCS पूछता है कि प्रस्तावना में न्याय को क्रम से लगाए। तो पहले नंबर पर सामाजिक न्याय आता है, सेकंड नंबर पर आर्थिक न्याय आता है और थर्ड नंबर पर राजनीतिक न्याय आता है। आपको इसी क्रम में इसको याद करना है, सामाजिक, आर्थिक, राजनीतिक न्याय। ठीक है, बात समझ में आई। अब स्वतंत्रता, स्वतंत्रता को संविधान की प्रस्तावना में दी स्वतंत्रता को क्रम से लगाएं, तो आपको क्रम से लगाना है, तो क्रम से कैसे लगाओगे, तो विचार है, अभिव्यक्ति है, विश्वास है, धर्म है, उपासना है, तो ये पांचों क्रम में है। भाई कैसे याद करोगे, विचार, आपके मन में कोई विचार आया, आपने क्या किया, उसकी अभिव्यक्ति कर दी, लोगों को उसका विश्वास हो गया, वही बाद में धर्म बन गया। क्या बन गया, धर्म बन गया, लोग उसकी पूजा करने लग गए, लोग उसकी उपासना करने लग गए। तो ये पांचों का यही क्रम है। पांच प्रकार की लिबर्टी हमारी preamble में है। हमारे मौलिक अधिकार की बात करोगे तो वहां पर फ्रीडम है, और फ्रीडम के अलग टाइप है। यहाँ पर लिबर्टी के आपके पांच प्रकार है, यानी विचार, अभिव्यक्ति, विश्वास, धर्म और उपासना। समता की बात करोगे, समानता के दो प्रकार, एक प्रतिष्ठा की समानता और एक आपकी अवसर की समानता। इसी रैंक में इनको याद करना है। समानता दो प्रकार की है, पहले प्रतिष्ठा आती है, बाद में अवसर आता है। इसी प्रकार से आप प्रश्नों को पूछ के याद करोगे, इसी प्रकार से चीजों को आप पूछ के याद करोगे, इसी प्रकार के प्रश्न आपके एग्जाम में बनते हैं। तो इस क्रम को एक बार बड़े ध्यान से आप समझ लेंगे। इसके अलावा क्या छूटा गया, तो व्यक्ति की गरिमा की बात करता है, राष्ट्र की एकता की बात करता है और अखंडता की बात करती है। अब इन्हीं शब्दों की आपको एक्सप्लेनेशन पढ़नी है, फिर आपको पढ़ना है कि प्रस्तावना किस किस चीज का स्रोत है। तो जनरली अभी तक आप क्या समझे, प्रस्तावना को पढ़ोगे तो प्रस्तावना किसका स्रोत है। एक तो प्रस्तावना बताती है कि we the people of India, कि भारत में शक्ति का स्रोत कौन सा है। फिर प्रस्तावना बताती है कि भारत में संविधान की प्रस्तावना में कैसा सरकार का रूप रहेगा, संविधान का स्वरूप कैसा रहेगा और इससे क्या-क्या चीजों की प्राप्ति होगी, सामाजिक न्याय मिलेगा, आर्थिक न्याय मिलेगा। तो ये क्या है, ये इसके उद्देश्य है और ये क्या है, नेचर बनेगा हमारे कंट्री का, और इन उद्देश्यों की प्राप्ति होगी। इसके माध्यम से राष्ट्र की एकता, व्यक्ति की गरिमा, आप लिख सकते हैं क्या क्या, व्यक्ति की गरिमा, व्यक्ति की गरिमा, ये भी स्टेटमेंट है, ये भी आपको समझना है व्यक्ति की गरिमा क्या होती है। फिर आता है राष्ट्र की एकता, राष्ट्र की एकता, और फिर आती है राष्ट्र राष्ट्र की अखंडता। अभी आपको एक एक शब्द को बड़े ध्यान से समझना है, इनका मतलब क्या है। एकता को बोलते हैं आप यूनिटी, अखंडता को बोलते हैं आप इंटीग्रिटी, ठीक है, और गरिमा को आप बोलते हैं इंडिविजुअल का गरिमा। इन चीजों के बारे में हम बात करेंगे, इन चीजों को हम समझेंगे। समता और समानता अलग अलग है कि एक है? समता और समानता एक ही चीज है, समता और समानता एक ही चीज है, इसमें कोई डिफरेंस नहीं है। समता और समानता एक ही चीज है, आप इसको एक ही दायरे में मान सकते हो। अनु बात समझ में आ रही है? कितने विद्यार्थी हमें लायक देख रहे हैं? बहुत ही बढ़िया,
एक सौ तीस लेकिन लाइक एक
बहुत बढ़िया भाई। सही विद्यार्थी एक बार क्लास को लाइक अवश्य कर देंगे। हमारी टेक्निकल टीम का कहना है कि सही विद्यार्थी क्लास को लाइक कर दिया करें, इससे हमारा उत्साह वर्धन होता है। अब सभी क्लास को तुरंत के तुरंत लाइक कर दें। अब इन शब्दों को आपको समझना है, तो आप में से कितने लोग इन शब्दों को समझना चाहते हैं, एक बार जोरदार थम्स अप भेजेंगे, फिर मैं एक एक करके इन शब्दों को एक्सप्लेन करूंगा। फिर हम बात करेंगे प्रस्तावना में संशोधन कैसे होता है, प्रस्तावना में संशोधन कितनी बार हुआ है, इन सारी चीजों को हम डिस्कस करेंगे। तो सबसे पहले इन शब्दों को आप समझते हैं। देखो, प्रस्तावना में पूछा जाता है प्रस्तावना किस किस चीज का स्रोत है, यानी एक आपके एग्जाम में आजकल ट्रेंड चल गया मेंस में कि आप प्रस्तावना को लिखते हो, preamble को लिखते हो, तो ऐसे करके आप लिखते हो कि आपको क्या करता है, संविधान का या देश की प्रकृति बताती है। प्रकृति यानी नेचर, कि हमारा कंट्री का नेचर क्या रहेगा। तो नेचर में आप लिख सकते हो ट्रिपल एस डी आर रहेगा, ठीक है। ये बात समझ में आई, इसको मैं समझाऊंगा ये क्या है। सेकंड क्या है कि आपको शक्ति का स्रोत समझाती है कि भारत में शक्ति का स्रोत क्या है, ठीक है। तो इसमें आप लोग लिख देते हो कि भारत की जनता, because we the people of India, Bharat की जनता, इसको हम एक्सप्लेन करेंगे क्यों ऐसा है, भारत की जनता। फिर आपको समझाती है कि इससे उद्देश्यों की प्राप्ति क्या होगी, उद्देश्य क्या क्या कंट्री के उद्देश्य है, किसकी प्राप्ति होगी। फिर आप इसमें बताते हो कि भाई हमारे में न्याय है, ठीक है, हमारे में स्वतंत्रता है, फिर आप बताते हो हमारे में समानता है, ठीक है। तो ये आपके उद्देश्यों की प्राप्ति हो जाती है, ये आपके ऑब्जेक्टिव हो जाते हैं, आपके उद्देश्य हो जाते हैं। फिर हम बात करते हैं तिथि की, कि हमारी प्रस्तावना की तिथि क्या है, हमारी प्रस्तावना को हमारे देश के संविधान को स्वीकार करने की डेट क्या है। तो ये आपको, ये आपको 26 नवंबर उन्नीस सौ उनचास को इसमें लिखी है कि हम आज के दिन क्या करते हैं, संविधान को स्वीकार करते हैं। तो संविधान की जो डेट है वो आपको प्रस्तावना में देखने को मिल जाती है। तो ये चार चीजें आप प्रस्तावना में मोर और लेस देखते हो, चार चीजें प्रस्तावना में मोर और लेस देखते हो, इन चार चीजों का प्रस्तावना में पाते हो, ठीक है भाई, ठीक है भाई, great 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 great. मैं चेहरे से थोड़ा परेशान तो नहीं लग रहा है इनको ज्यादा सा, गर्दन में दर्द है मेरी में, ठीक है, गर्दन में बहुत ज्यादा दर्द है, फिर भी मुस्कुरा के आपको पढ़ा रहा हूँ। असहनीय पेन के साथ गुजर रहा हूं मैं, असहनीय दर्द के साथ गुजर रहा हूं, फिर भी हम क्लास को बिंदास तरीका से पढ़ रहे हैं और आप भी क्लास को एंजॉय कर रहे हैं, इसी प्रकार से करते चलिए। पूर्ण स्वराज करता कौन था सर, प्लीज रिप्लाई। बेटा पूर्ण स्वराज कौन करता था? पूर्ण स्वराज तो हमने मांग करी थी कि वी वांट अ पूर्ण स्वराज। पूर्ण स्वराज होता है कि हमें अंग्रेजों का डोमिनेंट स्टेटस नहीं चाहिए, हमें पूर्ण स्वराज चाहिए, हम चाहते हैं फुल इज्जत। पूर्ण स्वराज का मतलब होता है फुल इज्जत। बहुत बहुत नमस्कार भाई मन्नू विश्नोई, चटक पटक पाँव लागू गुरु जी। <laughs> डंगर सिंह चौहान बहुत अच्छा, थैंक यू मेरे भाई, लव यू। समझ में आया कॉन्सेप्ट, कुछ बातें समझ में आई? चलिए अब एक एक से पढ़ते हैं कि ट्रिपल एच डी आर है क्या। इस वाले स्लाइड का आप स्क्रीनशॉट ले लेना क्योंकि ये बहुत काम का है। वैसे तो आपको ये हर जगह मिल जाता है, बस एक आइडिया इन्फ्यूज करना होता है। आजकल तो किताबों में सब कुछ लिखा हुआ है, प्रस्तावना आपकी हर जगह लिखी हुई है। मेरे टेलीग्राम चैनल पर आप लोग ज्वाइन करेंगे, लिंक दिया हुआ है, मैं पूरा इस टेलीग्राम चैनल पे आपको आज ही संविधान डलवा दूंगा। भारत का संविधान, भारत का संविधान की किताब आती है इस प्रकार की, तो ये किताब का पीडीएफ मैं आज आपको डलवा दे रहा हूँ। जीएस विद करण चौधरी हमारा टेलीग्राम चैनल है, इसको आप ज्वाइन कर लेंगे, लिंक दिया है। इसकी पीडीएफ मैं अभी आज आपको डलवा दूंगा। मेरे पास इंग्लिश की, हिंदी मीडियम की अलग अलग पीडीएफ है, तो ये पीडीएफ से आप प्रस्तावना को देख पढ़ सकते हैं कि प्रस्तावना में क्या लिखा है। और अगली क्लासेस के लिए ये बहुत जरूरी हो जाता है आपके लिए, अगली क्लासेस के लिए बहुत ज्यादा जरूरी हो जाता है कि आप बेयर एक्ट के साथ हमें फॉलो करें, ठीक है। तो बेयर एक्ट को एक बार सभी किसी विद्यार्थी एक बार डाउनलोड कर लेंगे, मैं टेलीग्राम चैनल पर लिंक जो इसका डलवा दूंगा, आपको पीडीएफ दे दूंगा पूरी की पूरी। आइए अब समझते हैं इन शब्दों के बारे में, इन शब्दों का जादू क्या है। तो पहला शब्द है हम भारत के लोग। हम भारत के लोग का मतलब क्या है मेरे भाई? हम भारत के लोग का मीनिंग क्या है कि we the people of India. इसका मतलब क्या निकलता है? इसका मतलब निकलता है we the people of India. समझना मेरी बात। तो we the people of India का मीनिंग निकलता है कि हम भारत के लोग। तो ये आपको दो तीन चीजें बताता है। पहली चीज ये बताता है कि भारत में संप्रभुता जो है जनता में निहित है, संप्रभुता जनता में निहित है। अब ये कैसे निहित है? सिर्फ बोलने से निहित हो जाएगी क्या? नहीं। Sovereignty reside in the people of India, but how, कैसे पॉसिबल है? तो हमारा जो संविधान है इसे जनता ने स्वीकार किया। We the people of India का मतलब होता है हम भारत के लोग। देखो हमने प्रस्ताव संविधान में क्या लिखा भाई, हमने क्या किया, हमने एक बहुत बड़ी संविधान सभा बनाई और संविधान सभा ने कुछ नियम बैठ के लिखे, कुछ नियम संविधान सभा ने बैठ के लिखे। हमने उन नियमों को इस किताब में कंपाइल कर दिया। इस किताब का नाम हुआ भारत का संविधान। हमने क्या कहा कि we the people of India, हम भारत के लोग, यानी आज मैं बात करूं तो 121 करोड़ भारत की जनता ने अपने नियमों को अपने आप बनवाया है। और नियमों को बनवाने के बाद हम कहते हैं हम भारत के लोग भारत के संविधान को, यानी we the people of India, हमने इन नियमों का निर्माण किया है और हम इन नियमों को स्वीकार करते हैं अपनी जिंदगी में कि हम इन नियमों के अनुसार अपने जीवन को जीने में हमें कोई कठिनाई या हमें कोई समस्या नहीं है। हम 121 करोड़ देशवासी इस बात की, इस बात को स्वीकार करते हैं कि हम इस संविधान को स्वीकार कर रहे हैं, we the people of India.
तो अल्टीमेटली बात निकली कि इस संविधान के अंदर जो नियम लिखे हैं वो क्या है, वो लीगल संप्रभुता है, कानूनी संप्रभुता है। इस संविधान के अंदर जो लीगल बातें लिखी है, इन बातों का निर्माण करता कौन है, इन बातों का निर्माण किसने किया है, तो सीधा आंसर निकल के आता है भारत की जनता ने किया है। तो इसका मतलब क्या हुआ कि ये संविधान बेकार है, इसका निर्माण भारत की जनता ने किया है, तो अल्टीमेट पावर किसके अंदर है? भाई उत्तर क्या आता है आपके दिमाग में, अल्टीमेट पावर किसके अंदर रिजाइड करती है? तो अल्टीमेट पावर रिजाइड करती है भारत की जनता के अंदर। तो we the people of India के अंदर अल्टीमेट पावर रिजाइड करती है। और अल्टीमेट पावर का जो कॉन्सेप्ट है, अगर आप पॉलिटिकल साइंस पढ़ेंगे तो ऑस्टिन ने संप्रभुता का सिद्धांत दिया, और ऑस्टिन ये कहता है कि संप्रभु वो व्यक्ति होगा जो अन्य व्यक्तियों से ऊपर उठ के है और उसके अंदर सभी प्रकार की शक्ति निवास करती है। लेकिन यहां सभी प्रकार की शक्ति जनता के अंदर निवास करती है और जनता का कोई एक रूप नहीं होता है। तो इसीलिए हमारे कंट्री में संप्रभुता के बारे में कई प्रकार की डेफिनेशन है कि हमारे कंट्री में कानूनी संप्रभु अलग है, वास्तविक संप्रभुता अलग है, कई प्रकार से हमने संप्रभुता को डिजाइन किया है। तो ये बात आपको बताती है कि we the people of India यानी हम भारत की जनता के अंदर संप्रभुता निवास करती है और जनता इस देश के अंदर सर्वोच्च पावर है, क्योंकि भारत एक लोकतंत्र है और लोकतंत्र में सत्ता या सरकार का निर्माण हमारे भारत की जनता करती है और भारत की जनता के द्वारा बनाए गए प्रतिनिधि ही ने हमारे कॉन्स्टिट्यूशन का निर्माण किया है, वही इसमें बदलाव कर सकते हैं। तो संविधान हमारे देश में जनता के द्वारा बदलाव किया जा सकता है, इसीलिए हमारे कंट्री में संविधान से ज्यादा कौन संप्रभु है? भारत की जनता संप्रभु है। ये बात समझ में आई सही विद्यार्थियों को? अरे बोलो हाँ या ना। <laughs> अगर ये कॉन्सेप्ट समझ में आ गया तो लाइक ठोक दो एक बार सभी किसी विद्यार्थी। बेटा बात समझ में आ गई? We the people of India concept is clear. आज के बाद कभी बोलोगे तो नहीं कि भारत की संप्रभुता भारत की जनता में निवास करती है। मेरे सभी विद्यार्थी जो पेड बैच में पढ़ रहे हैं वो, जो अनअकैडमी में पढ़ रहे हैं वो, जो mobishiksha में पढ़ रहे हैं वो, जो आज तक पढ़े हैं वो, जो उत्कर्ष में पढ़ रहे थे वो, जो बाहर के पढ़ते हैं वो, सब विद्यार्थी मेरे लिए बहुत समान है। और मैं चाहता हूं कि एक बार आपके सबके कॉन्सेप्ट क्लियर हो जाए। आगे कभी समय मिलता है नहीं मिलता है, कभी शरीर में बीमारी, कभी जिंदगी में कुछ लगा ही रहता है, तो आपको एक बार में सब कुछ क्लियर हो जाए। कॉन्सेप्ट इज क्लियर? चलिए बहुत बढ़िया। अब हम बात करते हैं कि भारत के भारत के जो ट्रिपल एस डी आर है, ट्रिपल एस डी आर में सबसे पहला शब्द है संप्रभु, कि भारत एक संप्रभु। अब देखो नेचर है, यानी मैं आपसे कहूं कि मैं एक किताब बना रहा हूं, मान के चलो कि मैं एक किताब बनाता हूं, मैं एक किताब बना रहा हूं, इतिहास की बुक बना रहा हूं मैं, समझना, मैं इस इतिहास की बुक का निर्माण कर रहा हूं। तो मैंने कहा कि इतिहास की बुक में ऐसी बुक बनाऊंगा, वो आपने एक डायलॉग सुना, थारा भाई जोगिंदर ऐसा खाएगा ऐसा खाएगा किसी ने खाया ना हो। तो ऐसे जो आप सुनते हो कि हम भारत की जनता कहती है कि हम ऐसा संविधान बनाएंगे, भारत को एक ऐसा सब कंट्री, ऐसा संविधान बनाएंगे, यानी भारत को एक ऐसा देश बनाएंगे हम। वो लोगों ने पूछा कैसा देश बनाओगे भाई भारत को? तो उसने कहा कि भारत संप्रभु होगा, समाजवादी होगा, पंथ निरपेक्ष होगा, लोकतांत्रिक होगा, और भारत देश हमारा कैसा होगा, एक गणराज्य होगा। लोगों ने कहा इससे क्या बेनिफिट मिलेगा? जैसे मैं कहूँ कि मैं किताब बना रहा हूं भाई, अब मैं किताब बना रहा हूं, बहुत तगड़ी किताब बना रहा हूं, उस किताब में हिस्ट्री भी होगी, ज्योग्राफी भी होगी, पॉलिटी भी होगी, इकोनॉमिक्स भी होगी, और बहुत ही जबरदस्त किताब होगी, एकदम कतई जहर किताब होगी, इससे जहर कुछ हो ही नहीं सकता, ऐसी किताब बनाऊंगा मैं। मेरे प्यारे भाई विवेक सैनी, प्रस्तावना बनकर तैयार हो गई थी, तो प्रस्तावना को जब बहस चल रही थी, यही प्रस्तावना रहेगी यार, ऐसे मौलिक अधिकार बने, संविधान का जब वाचन हुआ ना मेरे भाई, संविधान को पढ़ा गया, तो जब प्रस्तावना बनकर तैयार होगी तो संविधान सभा ने इसको स्वीकार कर लिया कि यही भारत की प्रस्तावना रहेगी। 26 जनवरी 1950 को तो वो लागू हुई प्रस्तावना, और 26 नवंबर उन्नीस सौ उनचास को संविधान को स्वीकार किया, उस संविधान में प्रस्तावना थी। यानी मेरे कहने का मतलब है मेरे प्यारे दोस्त कि जो प्रस्तावना पढ़ रहे हो ना, we the people of India, we the people of India having solemnly to India sovereign socialist secular democratic republic, so the people of India can equal तो है जस्टिस फॉर सोशल एनवायरनमेंट, ये सब पढ़ रहे हो जो आप, ये सारी चीजें कि भारत की जनता भारत को एक ऐसा ऐसा संविधान बनाएगी। ये जो रूपरेखा आपने देखी है, ये पूरा प्रारूप आपने देखा है, ये 17 अक्टूबर उन्नीस सौ उनचास को संविधान सभा ने स्वीकार कर लिया था, संविधान सभा ने इसे एक्सेप्ट कर लिया था, ये हमारा प्रस्तावना यही रहेगी। मेरे भाई समझ में आया? एक बात सोचना यार तू विवेक, ऐसे समझ, शादी के कपड़े तुम दूल्हा बनोगे तो शादी के कपड़े फाइनल करने कब जाओगे? शादी वाले दिन या शादी दो चार दिन पहले? तो तुम शादी से चार दिन पहले गए और अपने लिए अच्छी सी शेरवानी फाइनल करके आ गई। तो जो फाइनल हुई वो 17 अक्टूबर उन्नीस सौ उनचास है, और जब तुमने शेरवानी पहनी, मेरी बात समझ में आई, तुमने शेरवानी पहनी, वो अपनी शादी के दिन पहनी, वो 26 नवंबर उन्नीस सौ उनचास को संविधान पब्लिश हो गया, पता चल गया कि विवेक की शादी हो गई, और उसको लागू किया गया शादी को मैरिज एफिडेविट बनने के बाद, और वो कब बना? वो 26 जनवरी 1950 को बना। ठीक है, मैं पॉलिटी का जहर पीना चाहती हूँ सर, कब अवेलेबल होगी? पॉलिटी का जहर मत पियो, अब हमें पी जाओ, पॉलिटी के जहर की आवश्यकता क्या है आपको? ठीक है, समझ में आ गया पॉइंट? नहीं आ गया? बात समझ में आ गई? यू डू एग्री बाइक्स बनो केस। अरे ये, ये जो सारी चीज है ना इंडियन फोर्स, जब हम टॉपिक पढ़ाते चलेंगे we will agree each and everything, हम सब चीजों पे बात करेंगे। देखो मेरी जो क्लास है मैंने कोई डिस्कशन क्लास नहीं रखी है। मेरे बहुत सारे विद्यार्थी ऐसे हैं जो बहुत सारे गरीब हैं, जिनके पास पैसे नहीं है, तो मेरी क्लास का पर्पज है आपको कंप्लीट बैच देना। तो मैं एक बैच के तरीके से आपको पढ़ा रहा हूँ, इसीलिए मैं अदर डाउट्स को नहीं ले रहा हूँ, क्लास के लास्ट में लूंगा, क्योंकि फिर क्या होता है बच्चे का फ्लो खराब हो जाता है। तो एक बैच है, ये फ्री बैच है, ये ये कोई फ्री क्लास नहीं है। तो मैं इसीलिए हर चीज को एंटरटेन नहीं करना चाह रहा। अब मेरी बात का बुरा मत मानना प्लीज। तो जो आपके अदर टॉपिक डाउट्स आ रहे हैं वो मैं क्लास के लास्ट में पांच मिनट आपके डाउट लिया करूंगा, ठीक है? समझ में आ रहा है? दिसंबर 1946 को सर क्या हुआ था, ये अलग बीमारी है, निपटेंगे तुमसे, थोड़ी देर रुको तुम, ठीक है। अब आता है संप्रभु। तो संप्रभु का मतलब क्या होता है, ये मैंने आपको पहले भी पढ़ाया है। संप्रभुता का मतलब क्या है, हमने क्लास वन में बात करी थी संप्रभुता क्या है। संप्रभु का मीनिंग होता है कोई ऐसा कंट्री जो अपने आंतरिक और अपने बाहरी निर्णय के लिए खुद पर निर्भर हो। यानी संप्रभु आप किसे कहेंगे? संप्रभु का मतलब होता है कोई ऐसा कंट्री, संप्रभु राष्ट्र किसे कहते हैं। यानी मैं आपको बताऊं आप सोवरेन राष्ट्र किसे कहते हैं, तो सोवरेन का मतलब होता है एक ऐसा देश जो अपने आंतरिक और अपने बाहरी, आपने क्या बोला, जो अपने आंतरिक और अपने बाहरी निर्णय लेने के लिए 100% फ्री हो। जैसे इंडिया है, तो इंडिया अपने इंटरनल और अपने एक्सटर्नल, इंडिया अपने एक्सटर्नल इंटरनल निर्णय लेने के लिए 100% फ्री हो, तो ऐसे देश को आप लोग क्या नाम देते हो? ऐसे देश को आप नाम देते हो सोवरेन कंट्री नाम देते हो, संप्रभु नाम देते हो कि हमारा कंट्री संप्रभु है। जैसे मैं आपसे बताऊं कि अगर भारत की बात करूं कि भारत संप्रभु कब हुआ, तो भारत संप्रभु हुआ जब हमारे देश में 26 जनवरी 1950 को हम एक प्रकार संप्रभु राज्य हो गए, जब हमारे देश में से अंग्रेजों के कानून खत्म हो गए और हमारे देश ने जो चाहा उस शक्ति का हमने निर्माण किया। अब हमारे कंट्री में इंडिया के अंदर क्या हो रहा है और बिहार क्या हो रहा है, इन दोनों चीजों का निर्माण हम खुद कर रहे हैं, तो इसीलिए हम कौन है, संप्रभु राष्ट्र है। और मैंने आपको संप्रभुता को संप्रभुता को समझने का तरीका है स्वयं का प्रभु। संप्रभु को आप कभी भी देखें तो संप्रभु इसको आप तोड़ लें और तोड़ के बनाए स्वयं का प्रभु। और स्वयं का प्रभु कौन होता है? आपने सुना है मैं तो अपनी मर्जी का मालिक हूं, वो गाना सुना आपने? संप्रभु, जैसे गोविंदा एक पिक्चर में गाना गाता है कि मैं तो लड़की घुमा रहा था, मैं तो बेलपूड़ी खा रहा था, तुम्हें मिर्ची लगी तो मैं क्या करूं। तो गोविंदा उसमें स्वयं का प्रभु है, यानी गोविंदा खुद संप्रभु है, ठीक है। तो कोई कहता है अपनी मर्जी का मौला, मैं तो मस्त मौला, हरफन मौला, सब संप्रभु लोग हैं, स्वयं की मर्जी के मालिक हैं, ठीक है। तो इसे कहते हैं संप्रभु। संप्रभुता कई प्रकार की होती है, मैंने आपको पढ़ाया था इसके बारे में सब कुछ। संप्रभुता कानूनी होती है, संप्रभुता नामात्र की होती है, संप्रभुता वास्तविक होती है, संप्रभुता बाहरी होती है, संप्रभुता आंतरिक होती है, सब मैं आपको पढ़ा चुका हूं पहली क्लास में, इसीलिए मैं संप्रभुता पे अब ज्यादा बात नहीं करूंगा, हम टॉपिक को रिपीट नहीं करेंगे, हम आगे बढ़ेंगे, ठीक है। Hello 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 hello, ठीक है। चलिए, सेकंड शब्द आता है संप्रभुता के बाद ट्रिपल एच डी आर में आता है सोशलिस्ट। अब सोशलिस्ट का मीनिंग क्या होता है? इसको आप लोग नाम देते हो समाजवादी। देखो समाजवादी किसे कहते हैं कि भाई तुम समाजवादी हो, मैं समाजवादी हूँ। सोशलिस्ट का मतलब क्या है? इंडिया एक में समाजवाद कैसे आया, भारत एक समाजवादी कंट्री कैसे बना? पहली बात तो समाजवादी शब्द हमारे संविधान की प्रस्तावना में पहले नहीं था। इसको हमने बयालीस में संविधान संशोधन के माध्यम से फोर्टी सेकेंड अमेंडमेंट हुआ हमारी preamble में, और इसके माध्यम से हमने इसको उन्नीस सौ छिहत्तर में इंदिरा गांधी की सरकार ने ऐड किया। देखो मैं आपको एक चीज समझाना चाहूंगा इसके माध्यम से कैसे दुनिया के ना, दुनिया के कई सारे खेमे हैं जो आप लोगों ने पढ़े होंगे, आप लोगों ने समझे होंगे कि दुनिया के जनरली दुनिया को देखोगे आप तो दुनिया का एक खेमा हुआ करता था जिसे बोलते थे कैपिटलिस्ट, कैपी या मैं कह सकता हूं लिबरल। चलो ऐसे समझाता हूं आपको, जिसको बोलते हैं उदारवादी। उदारवादी एक खेमा था दुनिया का। दूसरे खेमे को आप बोलते थे मार्क्सवादी। मार्क्सवादी एक खेमा था दुनिया का जिसको आप बोलते थे मार्क्सिस्ट थ्योरी, मार्क्सिस्ट मार्क्सवादी। दुनिया का तीसरा खेमा था जिसको आप बोलते थे साम्य, साम, समाजवादी। समाजवादी, समाजवादी को बोलते हैं आप लोग सोशलिस्ट। और दुनिया का चौथा खेमा था जिसको आप बोलते थे कम्युनिस्ट। कम्युनिस्ट का मतलब होता है साम्यवादी। ये चार चीजें आपने अक्सर सुनी होंगी और 90% बच्चा इनमें कंफ्यूज रहता है कि इन तीनों में क्या डिफरेंस है। देखो समाजवादी तो आप पहले समझ लीजिए। समाजवादी का मतलब होता है ऐसा व्यक्ति जिसमें अर्थव्यवस्था सरकार के नियंत्रण में हो, यानी अर्थव्यवस्था की मैं बात करूं, यानी गवर्नमेंट कंट्रोल्ड इकोनॉमी, अर्थव्यवस्था पर सरकार का नियंत्रण हो, इसको आप कहते हैं समाजवाद। सरकार का नियंत्रण हो उसे आप समाजवाद के नाम से जानते हैं। हमारे कंट्री में समाजवाद लेकिन आया क्यों, इसके पीछे पूरा का पूरा कारण क्या था? तो दुनिया इसी प्रकार से बटी हुई है। ये मान के चलो ये पूरब है और ये मान के चलो ये पश्चिम है, जैसे मैंने आपको बांट रखा है। उन्नीस सौ इक्यानवे के बाद पूरी मतलब सॉरी मतलब सेकेंड वर्ल्ड वॉर के बाद आप देखेंगे तो पूरी दुनिया में एक प्रकार से कोल्ड वॉर की शुरुआत हो चुकी थी। एक प्रकार से कोल्ड वॉर पूरा का पूरा के कोल्ड वॉर की दुनिया पूरी बन चुकी थी कि पूरी दुनिया में कोल्ड वॉर चल रहा था और नाइनटीन नाइनटी वन तक कोल्ड वॉर रहा। इस कोल्ड वॉर में ये जो चारों प्रकार की जो मेंटेलिटी है ये ज्यादा सामने आई। एक मेंटेलिटी होती है जो कहती है फ्री अर्थव्यवस्था। देखो लिबरल का मतलब क्या होता है? लिबर्टी, और लिबर्टी का मीनिंग होता है फ्री। तो ये कहती है कि सरकार के नियंत्रण से बाहर, यानी सरकार है ये, सरकार का नियंत्रण जिस अर्थव्यवस्था पर ना हो, नियंत्रण ना हो, सरकार के नियंत्रण से बाहर अर्थव्यवस्था, फ्री अर्थव्यवस्था, मुक्त अर्थव्यवस्था, उस कंट्री को आप बोलते हैं लिबरल।
उस कंट्री को आप लोग क्या नाम देते हो? उस कंट्री को आप नाम देते हो लिबरल। ये है लिबरल कंट्री, फ्री। तो ऐसे कंट्री की जो जनक है, इसमें क्वेश्चन पूछा था इसके जनक कौन थे? तो इसके जनक हुआ करते थे जॉन लॉक। आजकल आपके एग्जाम में प्रश्न बन रहा है, और ये आपको अमेरिका, इसका अमेरिका में इसका पहला एग्जाम्पल है। जितने पश्चिमी देश है उसमें आपको देखने को मिलेगी। और जॉन लॉक इसके जनक हुआ करते थे उदारवाद के, इसे कहते हैं उदारवाद। इस उदारवादी के खिलाफ एक दूसरी विचारधारा शुरू हुई दुनिया में। समझ में आ रहा है सभी विद्यार्थियों को? समझ में आ रहा है बेटा? ऊपर तो नहीं जा रहा है कि मैं चीजों को ऊपर लेके जा रहा हूं? ऐसा तो नहीं है मैं चीजों को ऊपर लेके जा रहा हूं, मैं आपको समझाने की कोशिश कर रहा हूं, इसलिए इतना सारा एक्सप्लेन करने का प्रयास कर रहा हूं, क्योंकि एग्जाम में यही पूछा जाता है। मार्क्सवाद की बात करोगे तो मार्क्सवाद एक विचारधारा जो इसके अगेंस्ट में शुरू हुई, इसको शुरू किया था कार्ल मार्क्स ने। और कार्ल मार्क्स कहां पर हुए थे? जर्मनी में हुए थे। तो कार्ल मार्क्स की विचारधारा बहुत अलग विचारधारा है। कार्ल मार्क्स कहते थे कि जो पूंजीवादियों की संपत्ति है इसको जनता में बांट दो, जनता में बांट दो। तो ये मानते थे कि भाई बुर्जुआ को खत्म करो और सर्वहारा की सरकार स्थापित करो, सर्वहारा में बांट दो। तो ये मानते थे कि भाई सरकार का नियंत्रण नहीं, सर्वहारा का नियंत्रण होना चाहिए। ये विचारधारा अपने आप में फ्लॉप थी। कोई बताओ अपने पैसे को कोई कैसे बांट देगा? तो इसके जनक हुआ करते थे कार्ल मार्क्स। ठीक है, अब इसकी बात अगली के बारे में बात करूं, समाजवाद, इसके जनक हुआ करते थे लेनिन। ये बोलते थे कि नहीं, अर्थव्यवस्था पे जो कंट्रोल होना चाहिए वो कंट्रोल होना चाहिए किसका? वो सरकार का कंट्रोल होना चाहिए अर्थव्यवस्था के ऊपर। इसका जनक था लेनिन, ये लेनिन का विचार था। इसके बाद आया साम्यवाद। तो साम्यवाद के जनक हुआ करते थे आपके माओ त्से तुंग। माओ त्से तुंग, माओ त्से तुंग का विचार था साम्यवाद। और साम्यवाद क्या बोलता है कि जो संपत्ति है वो साम्य के कंट्रोल में रहेंगी। और साम्य क्या होता है? तो साम्य का मतलब होता है कम्युनिटी। और कम्युनिटी क्या होती है? तो कहता है कि एक ग्रुप होगा, एक ग्रुप के अंडर में सारी की सारी संपत्ति रहेगी। अब इसका मतलब क्या हुआ, इन चारों को समझोगे आप बड़े अच्छे प्रकार से। देखो, उदारवादी कहते हैं कि संपत्ति को फ्री छोड़ दो, जिसने जितना कमाया उसको फ्री छोड़ दो, तू एक करोड़ कमा, तू एक लाख कमा, हमें कोई फर्क नहीं पड़ रहा, तू अपना पैसा अपने पास रख, तू हमारी तरफ से हंड्रेड परसेंट फ्री है। ये कौन कहते हैं? आपके उदारवादी कहते हैं। मार्क्सवादी कहते हैं नहीं, बुर्जुआ पैसा लूट लो इस बुर्जुआ से, इसके पैसे को लूट के जनता में बांट दो, ये मार्क्सवादी कहते हैं। कार्ल मार्क्स ने ऐसा कहा कि इसका पैसा लूटो और जनता में बांट दो, ऐसा मार्क्सवादी कहते हैं। मार्क्सवादी का विचार है, इसका जनक जॉन लॉक है, इसका मतलब कार्ल मार्क्स है। ये प्रश्न भी आपके एग्जाम में एसएससी वगैरह में पूछ लिया जाता है किस विचारधारा का जनक कौन है, तो आप इसको भी एक बार याद कर लोगे। समाजवादी कहते हैं नहीं, ना ये काम करो ना ये काम करो, अर्थव्यवस्था को सरकार के अंडर में डाल दो, सरकारी बस, सरकारी अस्पताल, सरकारी गाड़ी, सरकारी रेलवे, सरकारी एयरपोर्ट, सरकारी सब कुछ सरकार गवर्नमेंट के हाथ में डाल दो, तो आदमी लिमिटेड पैसा कमाएगा।
ये बोलते नहीं, सरकार के हाथों में मत डालो, कहते हैं ग्रुप के हाथों में डालो। जैसे आप पढ़ते हो चाइना में क्या एक ग्रुप, एक छोटी सी पार्टी है, वो चाइना में ग्रुप है। तो कम्यून का मतलब होता है ग्रुप, कम्युनिटी। ये कहते हैं ग्रुप के हाथों में डाल दो ना आप, क्यों डाल रहे हो सबके हाथ में? तो इसके जनक माओ त्से तुंग है, इसके जनक माओ त्से तुंग है, इसके जनक लेनिन है, इसके जनक कार्ल मार्क्स है, और इसके जनक कौन है? जॉन लॉक है। तो यही विचारधारा इंडिया में क्यों आई? क्योंकि उस समय ये चल रही थी अमेरिका में, और ये चल रही थी संयुक्त राष्ट्र, संयुक्त रूस, संयुक्त सोवियत संघ में। अब क्या हुआ कि 1971 का जब भारत पाकिस्तान का वॉर हुआ, जब हमने बांग्लादेश को लिबरल कराया, बांग्लादेश को आजादी दिलाई, तो उस समय भारत की प्रधानमंत्री थी श्रीमती इंदिरा गांधी जी। इंदिरा गांधी जी चाहती थी कि अमेरिका हमारी मदद करे, लेकिन अमेरिका ने हमारी मदद नहीं करी और उस समय सोवियत संघ ने हमारी मदद करी। इंदिरा गांधी इसके बाद गई सोवियत संघ घूमने के लिए, तो इंदिरा गांधी ने इस बात को स्वीकार कर लिया कि प्रस्तावना में हम समाजवादी शब्द को जोड़ देंगे, और हमने समाजवादी खेमे को ज्वाइन किया। हालांकि भारत तटस्थ रहता था, लेकिन भारत ने समाजवादी खेमे को ज्वाइन किया। परंतु अब हमारे कंट्री में देखोगे 1991 के बाद, तो अब हमारे कंट्री में जो है, हमारे कंट्री में दोनों ही चीजें हैं। हमारे कंट्री में अर्थव्यवस्था, जो अभी अर्थव्यवस्था का टॉपिक बन जाता है, आप किसी दिन आपको पढ़ाऊंगा अर्थव्यवस्था, तो इस टॉपिक पर डिटेल में बात करेंगे। अब हमारे कंट्री में जो दोनों ही चीजें हैं, हमारे कंट्री में मिश्रित अर्थव्यवस्था, हम समाजवाद को भी मानते हैं, उदारवाद को भी मानते हैं, हम प्राइवेटाइजेशन को भी मानते हैं, हम पब्लिक पब्लिक प्रॉपर्टी को भी मानते हैं। तो अब हमारा मॉडल थोड़ा अलग हो जाता है, तो इस पर हम कभी आगे चल के बात करेंगे। फिलहाल आप इसको इतना समझ चुके होंगे कि समाजवाद क्या होता है, और यही प्रस्तावना में पूछा जाता है। ठीक है, क्लियर है ना पॉइंट आप लोगों का? अब मैं बात करूं, दोनों हमारी एस क्लियर होगी। तीसरी एस है हमारी धर्मनिरपेक्ष। ये बहुत बड़ी एस है अपने आप में, इस एस को समझना बड़ी आपने बड़ा पॉइंट है। इसको बोलते हैं आप सेक्युलर। अभी सेक्युलर क्या होता है, इसको बोलते हैं हम धर्मनिरपेक्ष। धर्मनिरपेक्ष इसका मीनिंग क्या है, इसको एक बार समझेंगे सभी के सभी। इसको अपन नाम देते हैं सेक्युलर। देखो सेक्युलर क्या है, तो धर्मनिरपेक्ष में सबसे पहले आप इसको आप दो नामों से जानते हैं, एक नाम और है इसका पंथ निरपेक्ष। इन दोनों शब्दों को आप अलग अलग मीनिंग में समझेंगे, दोनों के अलग अलग मतलब होते हैं, इन दोनों शब्दों में बहुत बड़ा अंतर है। सबसे पहले आप ये समझो धर्म का मतलब क्या होता है, व्हाट इज द धर्म। तभी तो आप निरपेक्ष को समझोगे। भाई धर्म से निरपेक्ष होना, धर्म से अलगाव होना, इसको आप धर्मनिरपेक्ष कहते हो। और इसको महात्मा गांधी मानते नहीं थे, इसलिए महात्मा गांधी ने पंथ निरपेक्ष नाम का शब्द दिया। तो धर्म का मतलब क्या है, तो धर्म का मतलब है धारण करना। अब आप बोलो गुरुजी क्या धारण करना, तो भाई धर्म का मतलब है सेट ऑफ रूल्स। गुरुजी आप बोलोगे ये क्या है बेटा, सेट ऑफ रूल्स का मतलब है नियमों का समुच्चय। गुरुजी ये क्या हुआ, नियमों का समुच्चय का मतलब क्या है? मैं आपसे पूछूं आपका धर्म क्या है, आपसे पूछूं आपका धर्म क्या है, तो आप आंसर क्या देंगे? गुरुजी मैं हिंदू हूं, गुरुजी मैं मुस्लिम मुस्लिम हूं, कोई बोलेगा मैं गुरुजी सिख हूं, कोई गुरुजी मैं ईसाई हूं। तो धर्म क्या है? Dharma is the set of rules, नियमों का वो समुच्चय जो आपने जीवन में आपने धारण किया, उसके अनुसार अपने जीवन को आप जीते हो। मुस्लिम है तो कहते हैं नमाज पढ़ते हैं, हिंदू है तो कहते हैं जय श्री राम, मुस्लिम है तो अपने हाथ ऐसे धुलते हैं, ऐसे धुलते हैं सर मुस्लिम अपने हाथ, हिंदू ऐसे धुलते हैं, मुस्लिम है तो वो अपना अलग वस्त्र धारण करते हैं, हिंदू अलग धारण करते हैं। तो नियमों का समुच्चय, सेट ऑफ रूल्स जो अपने अपने जिंदगी को जीने के लिए आपने धारण किया, उसे ही धर्मा कहते हैं। धर्म मतलब धारण करना। आप हिंदू बने तो आपने हिंदू संस्कृति के नियमों को धारण कर लिया, मुस्लिम बने तो मुस्लिम संस्कृति के नियमों को धारण कर लिया, ईसाई बने तो ईसाई संस्कृति के नियमों को धारण बन लिया। यानी नियमों का वो समुच्चय जिसने अपने जीवन में आपने धारण कर लिया, उसी को आप क्या कहते हैं? धर्म के नाम से जानते हैं। अब धर्मनिरपेक्ष क्या कहता है? प्यारे मित्रों, कुछ चीजों को समझिए। तो जैसे व्यक्ति ने जीवन में धर्म को धारण कर लिया और धर्म के अनुसार मैं अपने जीवन को जी रहा हूं, अगर मैं कहूं कि मैं हिंदू हूं तो मेरे जीवन में हिंदू धर्म के नियमों को मैंने लागू कर लिया, मैंने उतार लिया, मैंने धारण कर लिया। तो इसी प्रकार से कुछ देश भी क्या करते हैं, उस धर्म के नियमों को अपने देश के ऊपर उतार लेते हैं, लागू कर लेते हैं, और वो व्यक्ति नहीं पूरा देश उस धर्म के अनुसार जी रहा होता है, उसे आप कहते हैं धार्मिक देश। और मैं अपने धर्म के अनुसार जी रहा हूं तो आप मेरे को बोलोगे मैं हिंदू हूं गुरुजी, और जो देश जी रहा है उसे आप कहते हैं धार्मिक देश। तो हमारे देश में ये प्रोविजन डाला गया कि ना तो हम हिंदू के अनुसार जिएंगे ना मुस्लिम के अनुसार जिएंगे, हम अपने कंट्री को धर्म से अलग कर देंगे, धर्म से निरपेक्ष कर देंगे, धर्म से अलग कर देंगे, धर्म से अलगाव कर देंगे। ये एक विचार आया कहां? पश्चिमी देशों में। इसे कहने लगे धर्म से निरपेक्ष, धर्म से अलगाव, कि धर्म से राज्य का कोई संबंध नहीं रहेगा। धर्मनिरपेक्ष का मतलब क्या होता है कि धर्म यहां है और राज्य यहां है। तो प्यारे बच्चों के धर्म से राज्य का कोई संबंध नहीं है, धर्म से राज्य का अलगाव है, धर्म अलग है राज्य अलग है, इसको आप लोग नाम देते हो धर्मनिरपेक्ष। सबसे पहले इस बात का मीनिंग समझ में आया? अब मैं पंथ निरपेक्ष की बात करूंगा। समझ में बात आया कि नहीं आया? धर्मा समझ गया कि नहीं समझे? प्यारे बच्चों बोलो हाँ या ना। समय कम है, थोड़ा जल्दी एक्सप्लेन करना है चीजों को, कोई मीटिंग पार्टी मेरा वेट कर रही है। बात समझ में आ गया? चलिए अब बात करते हैं पंथ निरपेक्ष की। तो पंथ निरपेक्ष क्या है? तो महात्मा गांधी की थ्योरी यहां से निकल कर आई। महात्मा गांधी ने कहा कि हमारा कंट्री धर्मनिरपेक्ष बनेगा। महात्मा गांधी बोले ओ मेरे भाई क्यों नाश करे दे रहे हो, धर्म के बिना तो अलगाव पॉसिबल नहीं है।
महात्मा गांधी जी बोले कि धर्म से अलगाव कभी पॉसिबल नहीं है। व्यक्ति रोटी से अलग हो सकता है, पानी से अलग हो सकता है, शराब से अलग हो सकता है, बच्चे से अलग हो सकता है, बीवी से अलग हो सकता है, लेकिन किसी न किसी धर्म का पालन तो व्यक्ति करेगा ही करेगा। चाहे वो पति धर्म हो, पुत्र धर्म हो, ब्रह्मचर्य धर्म हो, हिंदू धर्म हो, मुस्लिम धर्म हो, सिख धर्म हो, ईसाई धर्म हो, कोई भी धर्म हो, व्यक्ति धर्म का पालन अपनी जिंदगी में अवश्य करेगा। महात्मा गांधी ने कुछ ऐसा कहा। ओहो, जब महात्मा गांधी ने बात कही तो महात्मा गांधी बोले भारत धर्मनिरपेक्ष नहीं हो सकता। India can not be a धर्मनिरपेक्ष, मतलब हम धर्म से अलग नहीं हो सकते, हम पंथ से अलग हो सकते हैं। लोगों ने पूछा, ओ बाबा गांधी ये पंथ क्या है, व्हाट इज द पंथा? महात्मा गांधी बोले कि पंथ क्या है, पंथ। महात्मा गांधी ने कहा कि देखिए धर्म से व्यक्ति कभी अलग नहीं हो सकता, व्यक्ति पंथ से अलग हो सकता है। तो बोला जी पंथ क्या है? महात्मा गांधी ने कहा कि पंथ का मीनिंग होता है जैसे हिंदू धर्म में, जैसे हिंदू धर्म में आजकल आप देखते हो कि बाबा घोसारी वाले, बाबा बाबा रबो वाले, बाबा ये वाले, बाबा काशीपुर वाले। मुस्लिम धर्म में आप देखते हो सिया और सुन्नी। बौद्ध धर्म में आप देखते हो, जैन धर्म में आप देखते हो श्वेतांबर दिगंबर, ठीक है, इस प्रकार के जो होते हैं, बोला ये पंथ है, ये पंथ है, इसका मतलब है पंथ। तो महात्मा गांधी ने कहा कि राज्य का पंथ से अलगाव हो सकता है पर धर्म से अलगाव नहीं होगा। यह महात्मा गांधी का मानना था कि पंथ से राज्य निरपेक्ष हो सकता है परंतु धर्म से नहीं हो सकता। ऐसा स्टेटमेंट गांधी का था। अब हमने अभी तक गांधी और वेस्टर्न फिलोसफी को कंपेयर किया, लेकिन अभी तक आप ये नहीं समझे कि भारत का धर्मनिरपेक्ष का मतलब क्या है, यानी भारत में पंथ निरपेक्षता का मीनिंग क्या है, भारत को आप कैसे सेकुलर कंट्री कहते हो, इसका मतलब अभी नहीं समझे आप। इसका मतलब क्या है, अगर कोई कहे कि भारत एक धर्मनिरपेक्ष, भारत एक पंथ निरपेक्ष और एक सेकुलर कंट्री है, तो इसका मतलब समझना बड़े ध्यान से। इसका मतलब वर्तमान समय में क्या निकाला है, सुप्रीम कोर्ट ने भी निकाला और सबने निकाला। इसका मतलब क्या है? इसका मतलब है कि भारत हमारा देश है, तो ये कहता है कि भारत देश का कोई धर्म नहीं है, भारत देश का प्यारे बच्चों कोई धर्म नहीं है। ओहो मजा आ गया गुरुजी, भारत देश का कोई धर्म नहीं है। परंतु एक बात याद रखें, भारत देश के सामने सभी धर्म कैसे हैं मेरे प्यारे बच्चों, सभी धर्म बराबर हैं। यानी इसका मतलब क्या हुआ, इसका मतलब यह हुआ कि हम सभी धर्मों को बराबर मानते हैं। ऐसा नहीं हम धर्मों को मानते ही नहीं है। हम कहते हैं तुम हिंदू हो, बहुत बढ़िया बात, तुम्हारे लिए मंदिर बनवा रहे हैं, यही बात प्रधानमंत्री जी ने एक्सेप्ट करने की कोशिश करी कि तुम हिंदू हो, हम इसको मानते हैं, तुम मुस्लिम हो, हम इसको भी मानते हैं। तो भारत में धर्म से सरकार अलग नहीं है। भारत में क्या है कि हम ये कहते हैं कि आप धर्म को मानते हो, हम भी धर्म को मानते हो, तो हमारे लिए सभी धर्म, ऑल रिलीजन्स आर इक्वल. हमारे लिए क्या है कि हमारे लिए ऑल रिलीजन्स जो होते हैं, सभी धर्म जो होते हैं, आर इक्वल. हमारे लिए सभी धर्म कैसे हैं, बराबर हैं। हम सभी धर्मों को बराबर मानते हैं मेरे प्यारे भाई, हम सभी धर्मों को बराबर मानते हैं, हम सभी धर्मों को इक्वल मानते हैं। कहते हैं सभी धर्म हमारे लिए इक्वल है। हमारे देश का कोई धर्म नहीं है, ना तो हिंदू राष्ट्र है ना मुस्लिम राष्ट्र है, पर ऑल रिलीजन्स आर इक्वल. हमारे लिए सभी धर्म बराबर हैं। हमारे लिए सभी धर्म कैसे एकदम हंड्रेड परसेंट बराबर है। क्या हुआ? सभी धर्म हमारे लिए बराबर है, सभी धर्म हमारे लिए इक्वल है, और हमारे देश का कोई धर्म नहीं है। कुछ कंट्री कैसे होते हैं, जो कंट्री धर्म के अनुसार चलते हैं, धर्म के अनुसार चलते हैं। अब देखो ये भारत की जो पंथ निरपेक्षता का टॉपिक है, ये बहुत बड़ा टॉपिक है। इस टॉपिक को अगर आप मेंस के पॉइंट ऑफ व्यू से पढ़ोगे या UPSC के लिए पढ़ोगे तो आर्टिकल 25 में सेम टॉपिक आपको देखने को मिलेगा। और जब आर्टिकल 25 से 28 पढ़ोगे तब आप ये पढ़ोगे कि भारत में धर्म को भारत नियंत्रित कैसे करता है। हमारे कंट्री में धर्म से राज्य को मतलब है, हमने अलगाव किया ही नहीं, हम धर्म को कंट्रोल करते हैं। तभी तो हम, हमारा आर्टिकल 25 में कहा गया है कि अगर कोई व्यक्ति, कोई व्यक्ति धर्म के आधार पे, लोक स्वास्थ्य के आधार पे हम किसी भी धर्म को कंट्रोल कर सकते हैं। तो हमारे कंट्री में धर्मनिरपेक्षता के बड़े सारे मीनिंग है। ये एक बेसिक मीनिंग है जो आपने समझ लिया। आगे आप नोट करके लिखना आर्टिकल 25 से 28 में हम इसको और डिटेल में अभी समझेंगे और डिटेल में इसके बारे में बात करेंगे कि भारत में धर्मनिरपेक्ष राष्ट्र होने के बावजूद भी भारत में धर्म को राज्य केंद्रित कर सकता है। कुछ लोगों को ये लगता है कि भारत में ऐसा नहीं होता, भारत में ऐसा होता है। अमेरिका और भारत में डिफरेंस है कि अमेरिका बिल्कुल अलग है और अमेरिका का जो राज्य है वो धर्म को नियंत्रित नहीं कर सकता, लेकिन भारत में बाबा काशीपुर जैसे बाबा को या बाबा ऐसे जो बाबा बन रहे हैं इनको राज्य कंट्रोल कर सकता है। इसीलिए आपने जो देखा एमएक्स प्लेयर पर देखा बाबा कौन सा है वो नाटक जो आया है आजकल, बाबा भोजपुर क्या है, व्हाट एवर द नाटक, उसमें मैंने ये नोटिस किया कि देखो धर्म कैसे नियंत्रित कर रहा है आर्टिकल 25 को, धर्म कैसे कंट्रोल कर रहा है लोक स्वास्थ्य के आधार पर कि तुम भांग का गांजे का लड्डू नहीं खिला सकते हो। बात समझ में आई कि नहीं आई? पॉइंट समझ में आ रहा है? This point is very clear. तो ये हो गया हमारा एक बेसिक मीनिंग कि हमारे कंट्री में भारत देश का कोई धर्म नहीं है, सभी धर्मों को बराबर मानते हैं। ये हमारी धर्मनिरपेक्षता का मतलब है। इक्वल रिलीजन है और हमारे देश में देश का कोई धर्म नहीं है। पाकिस्तान क्या धार्मिक देश है तो वहां जो है धार्मिक कंट्री है।
इस क्लास की टाइमिंग नौ बजे है मेरे भाई। आप सब पहली बार आना, चैनल को सब्सक्राइब कर ले जाएं और आप थोड़े हमारे बारे में भी सर्च कर लें। हम करण चौधरी हैं जो पढ़ा रहे हैं आपको, और हम <laughs> बाकी सब विद्यार्थी जानते हैं मेरे बारे में, अधिकतर विद्यार्थियों को पता है, ठीक है। चलिए, कुछ नए बच्चे भी हमसे जुड़े तो हमें अच्छा पसंद ही लगेगी कि हमारे नए बच्चे भी हमारे जुड़ रहे हैं, ठीक है। हाँ, आश्रम उसका नाम है, आश्रम उस सीरीज का नाम है। तो ये पंथ निरपेक्ष समझ में आ गया। तो मेरे को लगता है कि मेरे को लगता है कि अब ट्रिपल एस डी आर में आप लोगों को कोई डाउट नहीं है। अगर मैं बोलूं कि ट्रिपल एस डी आर में तीनों एस आपकी क्लियर हो गई, sovereign, secular, sovereign, socialist, secular. अब आता है डेमोक्रेटिक और आता है रिपब्लिक। अगर मैं कहूं डेमोक्रेटिक का मतलब क्या है, देखो अगर मैं आपसे कहूं लोकतांत्रिक का मतलब क्या है, लोकतांत्रिक, इसको आप क्या नाम बोलते हो, डेमोक्रेटिक। तो जो डेमोक्रेटिक शब्द है दो वर्डों से निकलकर बना है, एक का मतलब है डेमोज, डेमोज, और दूसरे का मतलब है कार्टिया, कार्टिया। तो डेमोज का मतलब क्या होता है, डेमोज मतलब जनता, जनता, और कार्टिया मतलब शासन। तो कितना सिंपल है समझाना, आप ये कह सकते हो जनता का शासन जो है उसको आप लोकतंत्र कहते हो। यानी आप समझा सकते हो ना गुरुजी, जनता का जो शासन है उसको हम लोग क्या नाम देते हैं, लोकतंत्र नाम देते हैं, दैट इज कॉल्ड डेमोक्रेसी। तो आपने किसकी बहुत अच्छी पुरानी परिभाषा भी सुनी होगी, डेमोक्रेसी का मतलब होता है government of the people, by the people, for the people. ये भी आप लोग समझ सकते हैं, गवर्नमेंट ऑफ द पीपल। फिर मैं आपको समझाऊंगा इसका मतलब क्या है, of the people, government of the people, by the people, by the people, और आती है for the people, for the people. ये तीन सेगमेंट अगर आप लोगों ने देख लिए तो ये अब्राहम लिंकन की परिभाषा है। अब्राहम लिंकन कहते हैं कि जनता की जनता द्वारा जनता के लिए तंत्र को ही आप लोकतंत्र कहते हैं। जनता का शासन जो है लोकतंत्र कहलाता है, ठीक है। खुफिया माइंड, माइंड ऑफ पॉलिटी। अच्छा मेरे भाई, इसको बोलते हैं, इसको आप डेमोक्रेसी कहते हैं, लोकतंत्र। एक्चुअली लोकतंत्र क्या है, देखो लोकतंत्र है एक ऐसा मोड ऑफ गवर्नमेंट जिसमें जनता अपने शासक को चुने। अगर आपसे कोई पूछ ले कि लोकतंत्र क्या है, तो ऐसा मोड ऑफ गवर्नमेंट जिसमें जनता अपने शासक को चुने। अब शासक चुनने के दो तरीके हो सकते हैं, जनता अपने शासक को डायरेक्टली चुने, चाहे जनता अपने शासक को इनडायरेक्टली चुने, पर जनता अपने शासक को चुने तो गवर्नमेंट ऑफ द पीपल मतलब जो शासक है वो जनता में से होना चाहिए। अब इनडायरेक्टली चुनेगा जैसे भारत में चुनता है, डायरेक्टली जो स्विट्जरलैंड में चुना जाता है। तो जनता जिस कंट्री में, जिस मोड ऑफ गवर्नमेंट में जनता अपने शासक को चुने उसे आप लोकतंत्र कहते हैं।
बात समझ में आ रही है कि नहीं आ रही? जैसे राजतंत्र में राजा का शासन, तो जैसे आपने पढ़ा ओलिगार्की, जैसे आपने पढ़ा अरिस्टोक्रेसी, तो इनमें क्या होता है? अल्प लोगों का शासन। तो जनता का तंत्र, जहां जनता अपने शासक को चुनती है उसको आप लोकतंत्र कहते हैं। और एक छोटा सा कंफ्यूजन आप लोगों के दिमाग में रहता है, शासक का मतलब क्या है? यहां भारत कंट्री में शासक का मतलब क्या है? क्या भारत देश में राष्ट्रपति शासक है या भारत देश में सरकार शासक है? जहां जनता अपनी सरकार को चुने, तो इसीलिए मैंने लिखा है शासन, और शासन को आप नाम देते हैं सरकार, और सरकार का मतलब होता है PM and council, PM and council. आप मेरी बात समझ रहे हो? इसीलिए क्या है, अगर राष्ट्रपति को चुनेगी तो इसको लोकतंत्र नहीं कहेंगे। कहने को तो ब्रिटेन भी लोकतंत्र है भाई, अगर जनता अपने शासक राष्ट्रपति को चुने तो फिर ब्रिटेन लोकतंत्र है और वहां तो नहीं चुनती। तो इसका मतलब क्या है? जनता अपने शासक को चुने, इसका मीनिंग है कि जनता अपने राष्ट्रपति को नहीं, पीएम एंड काउंसिल को चुने, जनता अपने प्रधानमंत्री को चुने। शासन का मतलब यहां यह है। इसको आप लोकतंत्र के संदर्भ में लेंगे, भारत के संदर्भ की मैं बात कर रहा हूं, क्योंकि अगर आप सेकंड डायमेंशन पढ़ने लग जाओगे इसी बात की, सेकंड डायमेंशन आप पढ़ने लग जाओगे इसी बात की, तो जहां जनता देश के प्रमुख को चुने, अब देखो देश का प्रमुख का मतलब क्या होता है? हेड ऑफ द नेशन, इसको आप नाम क्या देते हैं? हेड ऑफ द नेशन. तो जहां जनता अपने हेड ऑफ द नेशन को चुने, राष्ट्र के प्रमुख को चुने, यहां ये बंदा इलेक्टेड हो, उसको आप बोलते हो रिपब्लिक। जहां ये बंदा इलेक्टेड हो उसको आप लोग क्या नाम देते हो? दैट इज कॉल्ड रिपब्लिक. इसको आप नाम देते हो गणराज्य। तो ये कंट्री में, हमारे कंट्री में कौन है? तो ये हमारे कंट्री में प्रेसिडेंट है, इसको आप नाम देंगे गणराज्य। राष्ट्रपति हमारे देश में चुना जाता है, तो ये हो गया राष्ट्र का प्रमुख, हेड ऑफ द नेशन. मैं जिसकी बात कर रहा था आप लोगों से, मैं बात कर रहा था सरकार की। सरकार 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 अगर आपके कंट्री में इलेक्टेड हो, निर्वाचित हो, तब आप अपने कंट्री को क्या बोलोगे? दैट मोमेंट अपने कंट्री को आप बोलोगे इलेक्टेड कंट्री होगी, तो आप अपने कंट्री को बोलोगे लोकतंत्र। आप इसे क्या नाम बोलोगे? डेमोक्रेसी। इसी बेसिस पे आप देखोगे कि दुनिया के ऐसे बहुत सारे कंट्री हैं जो लोकतंत्र हैं। जैसे कि मैं बात करूं आपसे इंडिया की, तो भारत क्या है? भारत में ये भी इलेक्टेड है, इसको जनता ने चुना है, तो भारत क्या हुआ? भारत एक लोकतंत्र हुआ। मैं ब्रिटेन की बात करूं तो ब्रिटेन भी अपने आप में एक लोकतंत्र है।
ब्रिटेन की बात करूं इसको भी जनता ने चुना है, वहां भी पीएम एंड काउंसिल है। अमेरिका की बात करूं तो अमेरिका भी एक लोकतंत्र है, अमेरिका को ही चुना है तो अमेरिका भी एक लोकतंत्र हो जाता है, बहुत ही क्लियर है। लेकिन मैं यहां पर अगर आपके सामने एग्जाम्पल्स को लेकर बात करूं तो यहां पर देखोगे कि ब्रिटेन की बात करूं, इंग्लैंड की आपके सामने मैं बात करूं इंग्लैंड की, तो यहां पर आपने क्या पाया कि इंग्लैंड में इलेक्टेड नहीं है ये, इसीलिए इंग्लैंड क्या है, इंग्लैंड एक रिपब्लिक नहीं है। इंडिया क्या है, इंडिया एक रिपब्लिक है। और अगर मैं अमेरिका की बात करूं तो अमेरिका में दोनों पद एक ही आदमी को दिए गए। अगर मैं अमेरिका की बात करूं तो अमेरिका में दोनों ही पद जो है वो एक ही आदमी को दिए गए, वहां पर ही एक ही बंदा है, वहां पर dual head of the government नहीं है। तो यूएसए की मैं बात करूं तो यूएसए में single head of the government है, तो वहां पर कोई रिपब्लिक का कॉन्सेप्ट है ही नहीं। सर फिर अमेरिका या लोकतांत्रिक हो सकता है, राष्ट्रपति होता है। सर फिर अमेरिका कैसे लोकतांत्रिक हो सकता है? मेरे भाई लोकतांत्रिक है क्योंकि राष्ट्रपति सरकार का अध्यक्ष है और राष्ट्रपति देश का अध्यक्ष है, लेकिन वो है तो इलेक्टेड ना भाई, एक ही आदमी दोनों ही चीजें, लेकिन जो एक ही आदमी दोनों है वो है क्या, इलेक्टेड है। आप मेरी बात समझ रहे हो, ये है तो निर्वाचित ना। तो अमेरिका एक प्रकार से आप बोलो अमेरिका गणतंत्र है, तो अमेरिका गणतंत्र है भी और नहीं भी। अमेरिका लोकतंत्र है क्योंकि अमेरिका में क्या है कि हेड ऑफ द नेशन अलग से नहीं है, वो एक ही आदमी है पर वो इलेक्टेड है, इसीलिए क्या है ब्रिटेन में ऐसा बिल्कुल भी नहीं है। बात समझ में आ रही है कि नहीं आ रही है आप लोगों के? कुछ कॉन्सेप्ट समझ में आ रहा है या सब ऊपर से जा रहा है? इसीलिए इन दोनों में डिफरेंस हो गया। तो लोकतंत्र में पीएमएन काउंसिल होता है इंडिया में इसका मतलब, और गण गणराज्य में इसका मतलब होता है हेड ऑफ द नेशन. तो सरकार के प्रमुख है और ये देश के प्रमुख है। अमेरिका में दोनों चीज एक है, इसीलिए अमेरिका को बीच में मत डालो। अमेरिका एक प्रकार से वो खुद को रिपब्लिक भी मानता है और खुद को अमेरिका जो है वो डेमोक्रेसी भी मानता है। ऐसे बहुत सारे कंट्री हैं जिनमें ये एग्जाम्पल्स आपको देखने को मिलेंगे जो रिपब्लिक ऑफ इटसेल्फ कहते हैं अपने आप को, ठीक है, वहां पर दोनों ही चीजें हैं। समझ में आया कुछ? बोलो भाई हाँ या ना। हमारे विद्यार्थियों का जोश कैसा है, संख्या कितनी है इनकी?
एक सत्ताईस।
बहुत बढ़िया, आज इनका जोश बहुत ही अच्छा है, ठीक है। चलिए, तो अब मेरे को लगता है कि आपके ट्रिपल एस डी आर के कॉन्सेप्ट खत्म हो गए। कोई डाउट किसी विद्यार्थी को ट्रिपल एस डी आर समझने में? ठीक है, ट्रिपल एस डी आर आपके एकदम क्लियर हो गए। अब मैं आपको यह समझाना चाहूं तो बड़ी बेसिक सी बात है कि भारत के संविधान की प्रस्तावना में सामाजिक न्याय, भाई सामाजिक न्याय क्या होता है? हमारे कंट्री में आपने देखा कि आप नीची जाति को ऊंची जाति को सबको जो है समान माना जा रहा है, तो सामाजिक न्याय है। हम कह रहे हैं कि गरीबों को कल्याण करो, सरकार ऐसी पॉलिसी लॉन्च कर रही है जो है समृद्धि योजना, जन कल्याण योजना, सामाजिक न्याय। आर्थिक न्याय कि सभी को धन का बराबर धन देखने को मिल रहा है, हालांकि ऐसा है नहीं एक्चुअल में कि हमारे कंट्री में आर्थिक न्याय का मतलब है कि सभी को कमाने के बराबर अवसर दिए गए, आर्थिक न्याय। राजनीतिक न्याय का मतलब है कि आपका मेरा वोट और अंबानी के लड़के का वोट का वैल्यू बराबर है। अब मैं वोट डालने जाऊंगा और नरेंद्र मोदी जी डालने जाएंगे तो दोनों का वोट का वैल्यू बराबर है, इसमें कोई अंतर नहीं है। तो हमारे पास क्या है कि हमारे पास पॉलिटिकल इक्वल राइट है, मैं भी चुनाव लड़ सकता हूं, मेरी उम्र 25 साल है, और नरेंद्र मोदी जी भी चुनाव लड़ सकते हैं, उनकी उम्र 25 साल है। यानी कि मैं कहूँ राहुल गांधी भी चुनाव लड़ सकते हैं, उनकी उम्र 25 साल अगर है।
तो क्या हो गया, ये पॉलिटिकल इक्वलिटी होगी, सामाजिक राजनीतिक समानता हमारी कंट्री में। स्वतंत्रता, देखो इसमें एक बड़ा कॉन्सेप्ट है, हमारे कंट्री में लिबर्टी जो है वो preamble में देखने को मिली है और फ्रीडम जो है वो आर्टिकल 19 में आपको देखने को मिली है। तो आर्टिकल 19 में हमारी छह प्रकार की फ्रीडम है और लिबर्टी हमारे संविधान में पांच प्रकार की लिबर्टी है। पांच प्रकार की लिबर्टी को आप जब पढ़ते हो तो लिबर्टी ऑफ थॉट है, आप कुछ भी सोच सकते हो, आपको पूरी आजादी है। लिबर्टी ऑफ अभिव्यक्ति, आप कुछ भी बोल सकते हो। अभिव्यक्ति क्या होती है, फॉर एग्जाम्पल एक्सप्रेशन जिसे कहते हैं कि आपके मन में कोई विचार आया, आपने उसको बोला, तो कैसे भी बोला, लिखकर बोला, पढ़ के बोला, गुना के बोला, दैट इज कॉल्ड अभिव्यक्ति। विश्वास, बिलीफ, आप किसी भी चीज में विश्वास कर सकते हो, आपका जैसा मन हो आप विश्वास कर लीजिए, मोदी अच्छे आदमी है, मोदी खराब आदमी है। धर्म, विश्वास, किसी भी धर्म में आप विश्वास कर लीजिए, हिंदू बनो, मुस्लिम बनो। उपासना, आप उसकी पूजा करो, अर्चना करो, कैसे भी। समानता हमारी कंट्री प्रतिष्ठा की समानता है, जैसे कि मंदिरों में, मस्जिदों में या मंदिर में अब एससी जाति के लोग भी जा सकते हैं, अनुसूचित जनजाति के लोग भी जा सकते हैं, ऐसा नहीं उन्हें रोका जाएगा कि तुम अछूत हो। अवसर, सभी को इक्वल अपॉर्चुनिटी ऑफ एम्प्लॉयमेंट है, जैसे आर्टिकल आपने 16 पढ़ा तो सभी को इक्वल अपॉर्चुनिटी है, सभी के लिए सरकारी नौकरी समान निकलती है। आईएएस का फॉर्म आप भी भर सकते हो और कोई जिले का यानी शहर का लड़का भी भर सकता है, ठीक है, सभी भर सकते हो, सभी इसको भर सकते हो, किसी प्रकार का कोई समस्या नहीं है। दैट इज कॉल्ड अवसर की इक्वलिटी। ये जो ये जो आप देखते हो इक्वलिटी आपको आर्टिकल 16 में 17 में नजर आएगी। ये लिबर्टी आप पढ़ते हो आर्टिकल 19 में आपको नजर आएगी। जब न्याय आप पढ़ते हो तो आपको डीपीएसपी में न्याय का कॉन्सेप्ट आपको नजर आएगा। ये आपको प्रॉपर तरीका से हमारे संविधान में, प्रॉपर तरीका से आपको हमारे संविधान में देखने को मिलेंगे। इन्हें हम आगे भी एक्सप्लेन करेंगे, इन्हें आगे भी समझोगे। इसके बाद आता है व्यक्ति की गरिमा। व्यक्ति की गरिमा मतलब कोई व्यक्ति है उसकी गरिमा का ध्यान रखा जाएगा। अब एकता और अखंडता ये अपने आप में बड़ी चीज है। देखो यूनिटी क्या होती है, मैं आज आपको समझाता हूं, आज के बाद कभी डाउट मत करना। यूनिटी क्या होती है, हमारा भारत देश है। अब हमारे भारत देश में यूनिटी का मतलब क्या है, तो यूनिटी का मतलब निकलता है हमारे भारत देश में कि हमारे भारत की जनता के मध्य मनोवैज्ञानिक लगाव। मनोवैज्ञानिक लगाव का मतलब क्या होगा, साइकोलॉजिकल रिलेशन या साइकोलॉजिकल अट्रैक्शन, मनोवैज्ञानिक साइकोलॉजिकल लगाव। फॉर एग्जाम्पल जैसे आप जम्मू कश्मीर के रहने वाले हो और कोई भी भाई केरला का रहने वाला है, लेकिन आप सब बोलते हो हम हिंदुस्तानी हैं। आप अगर बाहर जाओगे देश से तो आप बोलोगे गुरुजी हम हिंदुस्तानी हैं, हम अरे तू भाई केरला का है, ओ my God यार मैं तो यूपी का हूं। लेकिन यहाँ तुम बोलते हो अरे व्हाट, लेकिन वहां बोलते हो अरे भाई तू केरला का है, अरे भाई तू बिहार का है, अरे यार मैं वहीं का हूं। यानी एकता है हमारे कंट्री के लोगों के बीच में। मनोवैज्ञानिक लगाव को आप बोलते हो यूनिटी। कभी कंफ्यूज मत होना, इंटरव्यू में कभी पूछ ले, दैट इज कॉल्ड यूनिटी। मनोवैज्ञानिक लगाव को यूनिटी बोलते हो।
अब जम्मू कश्मीर हमारा हिस्सा है और हमने पीओके पाकिस्तान के पास है। कल को हम पाकिस्तान के पीओके को जीत लेते हो तो केरल में पटाखे फूटते हैं, क्यों फूटते हैं? या बिहार में पटाखे फूटते हैं, क्यों फूटते हैं? हमारे लोगों के मध्य जो भौगोलिक लगाव है, कि हम भौगोलिक भी लगाव है, हम ज्योग्राफिकली एक साथ जुड़े हुए हैं, तो जो भौगोलिक लगाव है या आप कह सकते हो कि जियोग्राफिकल जो अट्रैक्शन है या जियोग्राफिकल जो कनेक्शन है, भौगोलिक लगाव को आप लोग नाम देते हो एकता, इंटीग्रिटी। क्या नाम देते हो? इंटीग्रिटी यानी एकता, ठीक है, राष्ट्र की सॉरी अखंडता, अखंडता। इंटीग्रिटी को आप लोग क्या नाम बोलते हो? इंटीग्रिटी मतलब अखंडता। कहते हैं ना अखंड भारत, अखंड का मतलब होता है कि हमारा कोई खंड ना हो सके, वी आर अखंड भारत। तो हमारे खंडों के मध्य जो है उसको अखंड कहते हैं। तो यूनिटी और इंटीग्रिटी का मतलब समझे, यूनिटी मतलब हमारे कंट्री के लोगों के बीच में एक भौगोलिक लगाव, उसको हम नाम देते हैं अखंडता, इंटीग्रिटी, और एक मनोवैज्ञानिक लगाव, उसको हम नाम देते हैं यूनिटी। तो दो प्रकार की चीजें हो जाती हैं। मुझे लगता है आपकी समझ में आ गई होगी, किसी प्रकार का डाउट आपके मन में नहीं बन रहा होगा। बन रहा है? अगर डाउट बन रहा है ना तो उसको ऐसे करके मसल दो, डाउट बनने मत दो, बड़ा आसान रखो अपनी खोपड़ी को, किसी प्रकार का विचार अपने दिमाग में आने मत दो। जिन विद्यार्थियों को बुक्स की टेंशन है कि गुरुजी बुक्स लेनी है, किताबें पढ़नी है, तो मैं एक नया इंसेंटिव लॉन्च कर रहा हूं। मार्केट में अमेजोन से, फ्लिपकार्ट से, कहीं से भी आप किताबें खरीदेंगे, इससे सस्ती किताबों का मैं, मेरे पास कुछ ऐसे डीलर हैं जो बड़े डीलर हैं, ये आपको एक सेट बना कर देंगे। जैसे लक्ष्मीकांत हो गई, महेश वर्णमाल हो गई, उसके अंदर आपको स्पेक्ट्रम हो गई, आपके अंदर आर्ट एंड कल्चर हो गई, आपको नहीं पता आपको कौन सी किताब पढ़नी है, एनसीईआरटी हो गई, तो पूरा पैकेट आपको मार्केट से 400-500 रुपये सस्ता हम लोग यहाँ से बेच सकते हैं। मेरा उन्होंने मुझे आज कॉन्टेक्ट किया है और अभी मुझसे नीचे मिलने भी आए, तो उसमें क्या होगा कि आप लोगों को बेनिफिट होगा और प्लस डिलीवरी चार्जेस भी आपके फ्री होंगे। तो वो क्या कर रहे हैं कि डायरेक्टली जैसे किताब बनी तो उस किताब को सीधी होलसेल में खरीद रहे हैं और सीधी आपके पास भेज रहे हैं। तो अमेजोन का डिलीवरी चार्ज साठ रुपये, सत्तर रुपये, अस्सी रुपये वो आपका खत्म कर दे रहे हैं। तो डायरेक्ट क्या होगा कि आपके पास किताब जाएगी, एक आपको नंबर मिलेगा जिससे कि आप अपनी किताब को चेक कर सकते हो कहां तक आपकी किताब पहुंच सकी। ये भी झंझट आपका खत्म हो जाएगा कि आपको कौन सी किताब पढ़नी है, कौन सी किताब नहीं पढ़नी। तो इसके लिए कितने विद्यार्थी तैयार हैं एक बार थम्स अप करके बताएं, जिससे कि आपको सस्ते रेट पे एक बार ही आपका पैकेट पूरा पहुंच जाए। फिर आगे मैं पॉलिटी माइंड में भी आपको पहुंचा दूंगा, ठीक है। अब एक लास्ट टॉपिक बचता है, प्रस्तावना में संशोधन। देखो एक छोटा सा टॉपिक है, प्रस्तावना में संशोधन कितनी बार हुआ, प्रस्तावना में संशोधन, अमेंडमेंट की मैं बात करूं। देखो हमारी जो प्रस्तावना में संशोधन की आप बात करते हो तो अमेंडमेंट सिर्फ एक बार हुआ है, और इसी को कब हुआ तो बयालीसवें संविधान संशोधन से 1976 में हुआ। और इसके माध्यम से हमारी प्रस्तावना में आप देखते हो तो तीन शब्द जोड़े गए, एक तो समाजवादी, एक धर्मनिरपेक्ष और तीसरा कौन सा है आपका? अखंडता, इंटीग्रिटी। तो ये आपको अच्छे प्रकार से याद रखना है। अच्छा, एक और प्रश्न बनता है कि क्या हमारी संसद अब संशोधन कर सकती है? तो एक चीज याद रखेंगे, हमारा जो पार्लियामेंट है, संसद जो है, ये प्रस्तावना में संशोधन कर सकती है। प्रस्तावना में संशोधन, तो उत्तर होगा हाँ, यस कर सकती है। 1973 में केशवानंदा भारती केस के बाद प्रस्तावना में संशोधन कर सकती है, लेकिन मूल ढांचे को नहीं बदल सकती। कि आप बोलो कि भाई प्रस्तावना के मूल ढांचे को बदल दे, कल को हम बोले कि हम तो इंडिया को हिंदू राष्ट्र बना रहे हैं, तो ये नहीं कर सकती हमारी पार्लियामेंट। हमारी पार्लियामेंट इंडिया को हिंदू राष्ट्र किसी कीमत पे नहीं बना सकती, चाहे वो कितनी मेजोरिटी क्यों ना हो, हम हिंदू राष्ट्र नहीं बन सकते। हमारी प्रस्तावना में हम सेक्युलर हैं और सेक्युलर को संविधान के सेक्युलरिज्म को सुप्रीम कोर्ट बेसिक स्ट्रक्चर मान चुका है, तो वो क्या है, मूलभूत ढांचे को नहीं बदल सकती, बाकी सारे काम कर सकती है। अब प्रश्न आता है कि सुप्रीम कोर्ट ने संविधान की प्रस्तावना को भाग माना कि नहीं माना, इसको लेकर मैं थोड़ा निपटा देता हूं चीजों को। तो देखो, इसको आप कह सकते हैं कि दो केस हुए, एक हुआ बेरूबारी का मामला, ये हुआ 1960 में। इसमें प्रस्तावना को सुप्रीम कोर्ट ने भाग नहीं माना, कहा कि प्रस्तावना संविधान का भाग नहीं है, इसको पार्ट नहीं माना, और इसमें कहा कि इसमें कोई अमेंडमेंट नहीं हो सकता, नो अमेंडमेंट। सुप्रीम कोर्ट में सेकंड केस हुआ Kesavananda Bharati, Kesavananda Bharati versus state of Kerala. तो केशवानंदा भारती का जो केस हुआ 1973 का, इस केस में सुप्रीम कोर्ट ने प्रस्तावना को आंतरिक भाग माना। सुप्रीम कोर्ट ने प्रस्तावना को संविधान का आंतरिक भाग माना, कहा कि प्रस्तावना सुप्रीम कोर्ट का ने कहा कि प्रस्तावना इंटीग्रल पार्ट है, हमारे संविधान का आंतरिक भाग है, आत्मा है, और आत्मा और परमात्मा कभी, आत्मा और परमात्मा कभी दिखते नहीं है। प्रस्तावना संविधान का आंतरिक भाग है और ये कभी दिखता नहीं है, इसीलिए इसको इंटीग्रल पार्ट माना। और इसी में सुप्रीम कोर्ट ने बेसिक स्ट्रक्चर की थ्योरी को प्रपाउंड किया था, कहा कि आप इसमें बदलाव कर सकते हो, लेकिन आप इसके बेसिक यानी मूलभूत ढांचे को उसमें बदलाव नहीं कर सकते हो। आप इसमें संशोधन कर सकते हो, लेकिन आप बेसिक स्ट्रक्चर को चेंज किसी भी कीमत पर नहीं कर सकते। इन चीजों के बारे में कभी हम डिटेल में और बातें करेंगे। विद्या एजुकेशन में राहुल क्या के बाजार रमती में निखिल कुमार राधे राधे। अरे भाई राधे राधे निखिल, बहुत राधे राधे भाई। निखिल कैसा है निखिल? बहुत बहुत राधे राधे मेरे प्यारे भाई। तो ये हो गया, प्रस्तावना में संशोधन हो सकता है, हाँ हो सकता है, एक बार हुआ भी है। प्रस्तावना के बेसिक ढांचे में नहीं हो सकता। बेरूबारी में सुप्रीम कोर्ट ने मना किया, प्रस्तावना संविधान का भाग नहीं है, लेकिन 1973 में केशवानंदा भारती में स्वीकार किया और प्रस्तावना संविधान का भाग है। तो यहां से आपके जो प्रश्न बन सकते थे प्रस्तावना के, सारे के सारे अब कवर हो जाएंगे। ठीक है, अब आप में से कितने विद्यार्थी पॉलिटी का क्विज चाहते हैं इस क्लास पर आधारित? ठीक है, कितने विद्यार्थी आप में से क्विज चाहते हैं पॉलिटी का? अगर आप पॉलिटी का क्विज चाहते हो, ये पॉलिटी का क्विज आप देख रहे हो, do you want polity quiz, तो एक बार सभी विद्यार्थी यस लिखेंगे। सभी विद्यार्थी कमेंट में यस लिखेंगे, हमारी टीम आपको क्विज करा रही है। सभी विद्यार्थी यस लिखेंगे, यस लिखेंगे। ग्यारह बजे सर, ग्यारह बजे होता है ना, ग्यारह बजे टेलीग्राम चैनल का नाम है जीएस विद Karan Chaudhary. देखो मैं आपको GS with Karan Chaudhary search करना है, उसका आपने स्क्रीनशॉट नहीं लगाया इसमें, जीएस विद Karan Chaudhary, ठीक है, समझ में आ रहा है। यूट्यूब पे इसका लिंक देखो पिन कर रखा है हमने। बाद में जो विद्यार्थी इस क्लास को देखेंगे आज से कुछ समय के बाद में, उनके लिए पिन कर देना लिंक। बाद की क्लासों में जब इसे बच्चा बाद में देखा उस पर लिंक पिन रहना चाहिए ना, ये तो हट जाता है लाइव क्लास के बाद। तो GS with Karan Chaudhary Telegram channel आप ज्वाइन कर लेंगे या mobishiksha चैनल आप ज्वाइन कर लेंगे। ये चैनल मैं आपको दिखा देता हूँ कैसा दिखता है, क्योंकि बहुत सारे फर्जी चैनल बने हुए हैं, इसलिए स्क्रीनशॉट कल से अवश्य लगाए। हमारे नाम से GS with Karan Chaudhary आठ नौ चैनल खुलने लगे हैं आजकल, ठीक है। तो आप लोग क्या करें कि आप लोग ये चैनल है ओरिजिनल जिसपे मेरा एक फोटो लगा हुआ है, इस पर चौदह हजार समथिंग सब्सक्राइबर है, और इस पर ये वाला फोटो लगा हुआ है, ये वाला फोटो जो इस पर लगा हुआ है, तो ये वाला फोटो आप देख लेंगे, मेरा एक फोटो लगा है जीएस विद Karan Chaudhary लिखा हुआ है। चौदह हजार एक सौ, चौदह हजार एक सौ अठारह इसके सब्सक्राइबर है। इसी चैनल को आप ज्वाइन करेंगे, इस पर आपको पीडीएफ भी इस क्लास की प्राप्त होगी, जो मैंने अभी पढ़ाया है इसकी पूरी पीडीएफ आपको यहीं डाल के दी जा रही है जीएस विद Karan Chaudhary पे। कल से इसका स्क्रीनशॉट लगा देंगे हम, और आप लिंक से अभी ज्वाइन कर लें। बाद की जो विद्यार्थी क्लास को बाद में देख रहे हैं तो आपको लिंक पिन होगा। अगर किसी क्लास में जो बाद की क्लासेस हैं, जैसे आप क्लास खत्म होगी तो बाद में लिंक हट जाता है, तो आपको भी लिंक पिन कर देना। किसी क्लास में छूट गया तो आप चैनल को सर्च कर लें, एक फर्जी चैनल ज्वाइन ना करें, ठीक है। चलिए, और किसी प्रकार कोई डाउट, कोई प्रकार की समस्या, मजा आया क्लास में, क्लास के बाद आप सभी कमेंट करना, क्लास के बाद वो क्लास पढ़ने पढ़ने में आनंद आता है। यहाँ तो आप सब पढ़ते हो, चले जाते हो, कहते हो कि शादी में सब कहते हैं सर अरे भाई happy marriage, happy marriage, happy marriage, लेकिन शादी के एक साल बाद कोई कहता है हैप्पी मैरिज एनिवर्सरी तो बड़ा मजा आता है। तो आप क्या करना, क्लास खत्म होने के बाद कमेंट करना। हाँ देखा किस कुसुमा जी कह रहे हैं कोई सर्च किया कोई और चैनल आ रहा है, अभी आप लिंक से ज्वाइन कर लो, जो लिंक दिया है इस लिंक से आप ज्वाइन कर लो प्लीज, और बाद के चैनल्स फिर मैं आपको डलवा दूंगा, सब में से लिंक आज ही पिन कर देना, सारी क्लासेस जो हो चुकी हैं। टीजीटी पीजीटी के लिए सबके लिए इंपॉर्टेंट क्लास है, यूपी टीजीटी पीजीटी सबके लिए इंपॉर्टेंट है। क्वेश्चन कुछ बीस क्वेश्चन का होता है, आज के क्लास छूट गया, दोबारा से पढ़ लेना, कोई दिक्कत नहीं, कोई बात नहीं। अभी सब कमेंट करना बाद में, अच्छा लगा धन्यवाद, लव you, जय हिंद, प्यार मिला। कल का टॉपिक है संविधान की विशेषताएं पढ़ोगे या संविधान का भाग वन पढ़ोगे, बता के चले जाओ, कमेंट कर देना क्लास के ऊपर बाद में, संविधान की विशेषताएं या संविधान का भाग वन। जय हिंद एंड नमस्कार। संविधान की विशेषताएं, संविधान का भाग वन बता दो अभी।
I love you. अच्छा बेटा, अंजलि को प्यार कर रहे हो सुदेश बैरी जी, मैं भी कर लो। चलो फिर बाबा नमस्कार। आप बाबा फैन बन जाओ, अच्छा लगेगा। अच्छा मैं बाबा बन जाऊं, बात मैं यही फ्यूचर में यही करना है और करना क्या है, दस बारह साल और सही तुम कुछ बन जाओ, फिर मैं बाबा बनूंगा, फिर मैं राधे राधे किया करूंगा, तुम मेरे साथ आया करना भाई, बड़ा अच्छा लगा करेगा। बाबा के भक्त इतने सारे अधिकारी होंगे, बड़ा मजा आएगा जिंदगी में। और मैं अल्टीमेटली बाबा ही बनना चाहता हूँ, ये मेरी जिंदगी का अंतिम गोल होगा। संविधान के स्रोत भाग वन, भारत के संविधान की विशेषताएं हम देख लेते हैं। टॉपिक लेकिन छोटा हो जाएगा फिर ये, ठीक है। चलिए, लव you मेरे भाई। ये सारे कमेंट मैं बाद में पढ़ूंगा, आपके सबके कमेंट में कल पढ़ूंगा। मैं सुबह सुबह कमेंट पढ़ता हूं, अभी तो मैं सो जाऊंगा। जब मैं जगता हूं तो उस पर कमेंट देखता हूं, लाइव कमेंट तो सो नहीं होते, तो अब बाद में कमेंट मुझे दिखते हैं। बहुत कमेंट मैंने आज पढ़े, सबके कमेंट में खुद लाइक करता हूं खुद, उनके नाम भी मुझे याद हो जाते हैं। तो आप बाद में कमेंट करना क्लास खत्म होने के बाद। जय हिंद दोस्तों, जय हिंद, नमस्कार।